Welcome back to nayanshri Classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम UPSSSC PET exam के लिए प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने वाले हैं। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठिएगा और साथ में आप प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिएगा। कोई ऐसा टॉपिक जो अभी भी आपको रिवीजन की ज़रूरत है तो आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के बाद उसको रिवीजन ज़रूर कर लीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं। आप सभी लोग रेडी हैं तो शुरुआत किया जाए आज के प्रैक्टिस सेट को। कमेंट करके सभी लोग बताइए कि आप लोग रेडी हैं। अभी सभी के कमेंट आने लगे हैं कि हाँ सब लोग रेडी हैं। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल डैश में स्थित है। तो अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल जो है उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित है। उत्तर प्रदेश में एक जिला है एटा, उस जिले में आपका स्थित है अतरंजी खेड़ा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, राज्याभिषेक समारोह का विवरण निम्नलिखित में से किसमें किया गया है? तो राज्याभिषेक समारोह का विवरण जो है आपका ऐतरेय ब्राह्मण में, जो आपका है ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, उसमें किया गया है। किसमें? ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण किसका ब्राह्मण ग्रंथ है? तो मैंने आपको बताया हुआ है, ये आपका जो है ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। किसका है? ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है आपका ऐतरेय ब्राह्मण। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे ये है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना जो पहला उपदेश दिया था वो आपका दिया था सारनाथ में। मैंने आपको बताया था सारनाथ कहें या फिर ऋषिपत्तनम कहें आप लोग, ठीक है, सारनाथ ऋषिपत्तनम। ठीक, और इनके प्रथम उपदेश को क्या कहा गया था? मैंने आपको बताया हुआ है, इनके प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। क्या कहा गया है? धर्म चक्र प्रवर्तन, धर्म चक्र प्रवर्तन, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है इनके पहले उपदेश को। ठीक है, बोध गया में जो है बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। ये जो बोध गया लिखा हुआ है, बोध गया से याद रखिएगा, बोध गया यानी कि बुद्ध को यहाँ पर ज्ञान प्राप्त हुआ था। क्या प्राप्त हुआ था? ज्ञान प्राप्त हुआ था बुद्ध को। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? लाहौर में, लाहौर कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। ठीक है, याद रखिएगा पाकिस्तान। तो लाहौर पाकिस्तान में जो बादशाही मस्जिद है इसका निर्माण मुगल शासक औरंगजेब ने करवाया था। किसने? मुगल शासक औरंगजेब ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, डैश 1857 के विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट था। तो 1857 के विद्रोह के दौरान मैंने आपको बात बताया था बहादुर शाह जफर। कौन? बहादुर शाह जफर, जिन्हें आप क्या कहते हैं? बहादुर शाह द्वितीय कहते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, बहादुर शाह द्वितीय कहा जाए या फिर क्या कहा जाए, बहादुर शाह जफर कहा जाए। क्या कहा जाए? बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर।
बहादुर शाह जफर कहा जाए या फिर क्या कहा जाए, बहादुर शाह द्वितीय कहा जाए, तो एक ही है। और इनको जो है 1857 विद्रोह के दौरान जो है आपके ये क्या थे, मुगल सम्राट थे। सारी चीज़ें आपने पढ़ी हुई हैं, कुछ आपको नया यहाँ पर बहुत ही कम मिल रहा होगा, आप बस उसी का रिवीजन करिए। पेपर में प्रश्न आपके जो आपने पढ़ा है उसी से आने हैं, आप इस चीज़ को बिल्कुल मान के चलिए। मैं प्रैक्टिस सेट इसलिए करवा रही हूँ, जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लेंगे उतना आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, साथ ही साथ आपको उतनी नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ठीक, आइए देखते हैं। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन ये है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुना गया प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है आपका, इनके लिए चुना गया प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था, मैंने आपको बताया हुआ है, बदरुद्दीन तैयब जी। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे और इन्होंने 1887 में, कब? 1887 में मद्रास में जो आपका हुआ था, कौन सा अधिवेशन हुआ था, मद्रास अधिवेशन। मद्रास में कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था, तीसरा अधिवेशन था इनका। कौन सा था? तीसरा अधिवेशन, तो कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन था ये, ठीक है। टर्म्स पर ध्यान देना है, कांग्रेस का तीसरा जो अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता की थी, जो कि मद्रास में हुआ था 1887 में। बदरुद्दीन तैयब जी ने कब किया था? मद्रास में किया था। अगला क्वेश्चन है कि किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है? तो आपके मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से मैंने बताया था भारत शासन अधिनियम 1919 को जाना जाता है। किसको? 1919 को जाना जाता है, ठीक, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपसे, निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को उनकी कालानुक्रम व्यवस्थित करें। तो हम व्यवस्थित कर लेंगे। देखिए, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? चंपारण सत्याग्रह आपका 1917 में हुआ था, पढ़ाया है ना आप लोगों को, याद करिए थोड़ा सा। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो आपका 1919 में हुआ था, है ना। बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 में हुआ था। अब आप इसको मैच कर लीजिए। सबसे पहला आपका क्या हुआ होगा? सबसे पहले हमारा बंगाल विभाजन हुआ था, उसके बाद चंपारण सत्याग्रह हुआ था, है ना। उसके बाद हमारा क्या हुआ था? उसके बाद जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, यानी कि तीसरा वाला लास्ट में होगा। तो ये दो ऑप्शन ऐसे हैं जिनमें तीन लास्ट में है, लेकिन हमें चाहिए कि चंपारण हमारा बीच में आए, पहला वाला बीच में आए, यानी कि हमारा सी करेक्ट होगा यहाँ पर, है ना। मैच कर लीजिएगा, आठ का सी ही करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव निम्नलिखित में से कौन थे? तो अखिल भारतीय महा जो आपका किसान कांग्रेस थे, इसके प्रथम महासचिव एन एन जी रंगा थे। कौन थे? एन जी रंगा थे, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव। याद रखिएगा आप लोग, प्रथम महासचिव कौन थे? एन जी रंगा जी थे, एन जी रंगा जी थे। किस स्वतंत्रता सेनानी ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो पहली बार महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता जो संबोधित करके संबोधित किया था हमारे बोस साहब ने किया था। किसने? सुभाष चंद्र बोस जी ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस जी ने संबोधित किया था। किसने? सुभाष चंद्र बोस जी ने, ठीक।
याद रखिएगा, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, सुभाष चंद्र बोस जी ने संबोधित किया था। आपको ये चीज़ें बताई गई हैं, ठीक, याद रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस जी ने इनको संबोधित किया था। ठीक, 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस जी ने आज़ाद हिंद रेडियो पर बोलते हुए गांधी जी को संबोधित किया था कि भारत की स्वाधीनता का आखिरी युद्ध शुरू हो चुका है। राष्ट्रपिता भारत की मुक्ति के इस पवित्र युद्ध में हम आपका आशीर्वाद और शुभकामनाएं चाहते हैं। यानी कि इनको राष्ट्रपिता के रूप में किसने कहा था? तो इनको हमारे सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। ठीक है, अगला हम क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ होगा, एक मिनट आप दीजिएगा बस हमें। ये है आपका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी है? तो आप बताइए किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है। ये क्वेश्चन अच्छा है और याद रखिएगा आप लोग, भारत की सीमा किस किस के साथ लगी है? तो भारत की सीमा बांग्लादेश के साथ लगी है। किसके साथ लगी है? बांग्लादेश के साथ लगी है। ध्यान से सुनिएगा। फिर किसके साथ लगी है? भारत की सीमा चीन के साथ लगी है, चीन के साथ लगी है। उसके बाद आपके पाकिस्तान के साथ भी लगी है। किसके साथ? पाकिस्तान के साथ लगी है। ठीक है, फिर उसके बाद म्यांमार के साथ भी लगी है भारत की सीमा, म्यांमार के साथ लगी है। और किसके साथ लगी है? नेपाल के साथ भी लगी है, भूटान के साथ लगी है। और किसके साथ लगी है? अफगानिस्तान के साथ लगी है। किसके साथ? अफगानिस्तान के साथ लगी है, है ना, याद रखिएगा। अब इसमें आपको ये देखना है कि सबसे हमारी जो बड़ी सीमा है, सबसे लंबी सीमा है, वो हमारी किसके साथ लगी है? तो भारत जो है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश से लगी है। किससे लगी है? बांग्लादेश से लगी है सबसे लंबी। सबसे लंबी सीमा हमारी किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ है, याद रखिएगा, याद रखेंगे आप लोग। ठीक, बांग्लादेश की जो सीमा है इसको स्पर्श करने वाले राज्यों में हमारा मिजोरम है, हमारा त्रिपुरा है, असम है, मेघालय है, पश्चिम बंगाल है। कितने राज्य हैं याद रखिएगा? मिजोरम, मिजोरम, आज गड़बड़ क्यों हो रहा है, एक मिनट, हाँ, मिजोरम, मिजोरम और कौन है? मैंने आपको बताया है मिजोरम, त्रिपुरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। परीक्षा में पूछे जाने के चांसेस हैं कि आपके बांग्लादेश से हमारे भारत के कितने राज्य जो हैं सीमा लगाते हैं। एक मिजोरम, दो त्रिपुरा, तीन असम, चार आपको क्या याद रखना है मेघालय, मेघालय, ठीक है, चार मेघालय और पांच आपको याद रखना है पश्चिम बंगाल। अक्सर लोग पश्चिम बंगाल को छोड़ देते हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल सीमा लगाता है, आप लोग मैप देख लीजिएगा। तो ये पांच राज्य आपको बिल्कुल टंग पे होना चाहिए आपकी, ठीक है, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अब आपको यहाँ पर पता चल गया है सबसे लंबी सीमा हमारी बांग्लादेश के साथ है। नाथुला दर्रा डैश में स्थित है। बताइए नाथुला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। कहाँ पर है? सिक्किम राज्य में। सिक्किम कहाँ पर है? भारत में है, है ना। सिंपल सा है ये तो क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय उद्यानों और उनके स्थानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है?
तो गिर गिर राजस्थान में नहीं है, ये गुज, गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में है, याद रखिएगा। रणथंभौर आपका कहाँ पर है? तो रणथंभौर आपका राजस्थान में है। कहाँ पर है? रणथंभौर राजस्थान में है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका कीबुल लामजाओ। कीबुल लामजाओ तो आपका मणिपुर में बिल्कुल मैच होता है। साइलेंट वैली कर्नाटक में नहीं है, ये केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है, ठीक। तो आपका कौन सा मैच हो रहा है? केवल और केवल कीबुल लामजाओ आपका ऑलरेडी मैच था, बाकी आपके सब के सब जो है गलत दे रखे थे, है ना। सही तो आपने किए हैं, है ना। आइए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन आपसे है, सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो अब देखिए, अभी आई थिंक रिसेंट में ही आपने ये क्रम पढ़ा हुआ है ना, तो आपको अब रिवीजन हो रहा है। अगर आप यहाँ पर बैठकर ये प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं तो आपको बैठने की भी आदत बन रही है कि पेपर में जो है आप सीरियस रहेंगे उतने घंटे, है ना। ये बहुत ज़रूरी होता है कि पेपर में डिसिप्लिन रहना। बहुत बहुत सारी चीज़ें आप जो है प्रैक्टिस सेट के दौरान सीखते हैं और यही मैं सिखाना चाह रही हूँ आपको। पढ़ने को तो सब लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन ये चीज़ें भी हमें पता होना चाहिए। हम वहाँ पर जो दो घंटे बैठेंगे वो दो घंटे में हमें कैसे अपना पेशेंस बनाना है, दो घंटे में कैसे हमें पेपर को सॉल्व करना है। दो ही घंटे पेपर को नहीं दे देना है, हमें तीस मिनट, पूरे के पूरे तीस मिनट हमें ओ एम आर को देना है, चाहे जो भी हो जाए, है ना। इसीलिए आप देखते होंगे हम डेढ़ घंटे में पेपर सॉल्व कर देते हैं, इसीलिए करते हैं ताकि आप इस चीज़ को समझें और आप तीस मिनट ओ एम आर को दें। अब समझ गए आप लोग। आइए देखते हैं सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार। तो सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम क्या है? सबसे पहले हमारा बुध आता है। क्या आता है? बुध। बिल्कुल रट लो, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बृहस्पति शनि अरुण वरुण। बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बृहस्पति शनि अरुण वरुण, ऐसे याद रखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। फ्लो में याद रखिए, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है? बुध शुक्र पृथ्वी मंगल के बाद अगला लिखना है आपको बृहस्पति बृहस्पति शनि, बृहस्पति शनि अरुण वरुण, अरुण वरुण, बृहस्पति शनि अरुण वरुण। ये होता है आपका सीक्वेंस। अब आप देख लीजिए कि आपका कौन सा मैच होता है, आप आसानी से बता देंगे, ठीक। देखिए आप लोग अपना कौन सा मैच हो रहा है आपको, फोर्टीन का ए आपका मैच हो रहा है, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए नाइन्टी ईस्ट रिज कहाँ स्थित है? तो नाइन्टी ईस्ट रिज ये जो है आपकी मैंने नहीं बताया है, ये आपका हिंद महासागर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है, याद रखिएगा, हिंद महासागर आपका करेक्ट होगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, देख लीजिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है बताइए। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है आपकी? मिक्स्ड मिक्स्ड इकोनॉमी पूछा जा रहा है। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था होता है आपका ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें निजी और सार्वजनिक क्षेत्र का क्या हो, सह अस्तित्व हो, वो आपकी मिक्स्ड इकोनॉमी कहलाती है। और भारत में मिक्स्ड इकोनॉमी को ही अपनाया गया है। हमारा प्यारा भारत जो है इसमें मिक्स्ड इकोनॉमी को ही अपनाया गया है। ये पूछा जाता है कि भारत में किस तरीके की अर्थव्यवस्था को अपनाया गया है, तो आंसर होगा मिश्रित अर्थव्यवस्था। अब मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब क्या होता है? जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व हो, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, वन मिनट आप दीजिएगा, अभी आपको ठीक से दिख रहा होगा क्वेश्चन।
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष हैं? बताइए वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में सेबी के जो अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष हैं माधवीपुरी बुच हैं। कौन है? माधवीपुरी बुच हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, उद्योग किस पंचवर्षीय योजना में विकसित हुआ? तो उद्योग किस पंचवर्षीय योजना में विकसित हुआ था आपको बताया गया है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो हमारी थी 1956 से लेके हमारी कब तक थी? 1961 तक थी। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है, इस पंचवर्षीय योजना में कृषि के स्थान पर उद्योगों को जो है, उद्योगों को विकसित करने पर आपका जो है बढ़ावा दिया गया था। पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित आपकी ये वाली जो, जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी, आपको बताया गया है। एक बार और रिवीजन करके जाइएगा, समय जरूर, ठीक। हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है, ये भी आपको देखिए इकोनॉमी में बताया गया है। हरित क्रांति का जनक कौन है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक हमारे जो एम एस स्वामीनाथन जी हैं, इनको माना जाता है। किसको? एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। लेकिन यहाँ एम एस स्वामीनाथन तो ऑप्शन में नहीं है, तो वैश्विक स्तर पर आपकी किसको माना जाता है? नॉर्मन बोरलॉग जी को। इसीलिए आप डी ऑप्शन अपना करेक्ट कर लेंगे। सिंपल सी बात है कि अगर वो नहीं है तो हम इनको टिक कर लेंगे, अगर वो हैं और अगर भारत के स्तर पर पूछा गया है तब हम भारत वाला ही लगाएंगे, है ना। अगला क्वेश्चन देखिए कि कौन सा बैंक पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। तो ये तो मैंने आपको चिल्ला चिल्ला कर बताया है कि आपका कौन सा bank imperial bank of India के नाम से जाना जाता था। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है आपकी किसको, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को आपका जो है इस इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था पहले। और मैंने आपको बताया था एक जुलाई, कब? एक जुलाई 1955 की बात है। एक जुलाई 1955 को आपके इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाने जानने लगे थे, है ना। संविधान सभा के पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो ये भी आपको बताया गया संविधान सभा में। तो संविधान सभा के जो पहले अस्थायी आपके अध्यक्ष थे कौन थे? आपके सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। याद करिए थोड़ा सा, एक बार मैं फिर से बताती हूँ आपको। 9 दिसंबर, याद करिए अब 9 दिसंबर की डेट मैंने आपको रटवाई थी, 9 दिसंबर 1946। देखिए अब यही आपके लिए क्या हो जाते हैं, यही आपके लिए शॉर्ट नोट्स हो जाते हैं जिनमें आप ये डेट लिखेंगे कि भाई 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ था। इस दिन संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। क्या हुई थी? प्रथम बैठक हुई थी हमारी संविधान सभा की प्रथम बैठक। इस प्रथम बैठक में हुआ क्या था कि अस्थायी सदस्य के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी इस बैठक की अध्यक्षता। किसने की थी? सिन्हा जी के द्वारा की गई थी। ये हमारे क्या थे? अस्थायी सदस्य थे। अब इसके बाद हुआ ये फिर 11 दिसंबर की बात है। कब? 11 दिसंबर, ध्यान से सुनिएगा, 11 दिसंबर 1946 की बात है। इस दिन संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, किसको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को आपका जो है निर्विरोध संविधान सभा ने इनको इस, आपका जो है स्थायी सदस्य बनाया था। कैसा बनाया था? स्थायी अध्यक्ष बनाया था। याद रखिएगा, स्थायी अध्यक्ष इनको बनाया गया था। अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाए तो सच्चिदानंद सिन्हा, स्थायी पूछा जाए तो राजेंद्र प्रसाद।
इनको कब बनाया गया था? इनको बनाया गया था 11 दिसंबर 1946 को। और इनको जो पहली बैठक हुई थी, सिन्हा जी को कब बनाया गया था? पहली बैठक में। पहली बैठक कब हुई थी? इनडायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946। अब आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्न में से किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो भारतीय संविधान के किस भाग में आपके मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है? मैंने आपको बताया था अनुच्छेद 12 से लेके 35 तक भारतीय संविधान में हमारे छः मौलिक अधिकार जो है हमें दिए गए हैं। कितने? छः मौलिक अधिकार या मूल अधिकार जिन्हें कहा जाता है, फंडामेंटल राइट्स जिन्हें आप कहते हैं, ये हमें भारतीय संविधान में दिए गए हैं। मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान के भाग तीन में आपका दिया गया है। किसमें? भाग तीन में। पेपर में जाने से पहले संविधान के भाग अनुसूचियाँ आप लोग पढ़कर जाएंगे। पढ़ेंगे कि नहीं सब लोग कमेंट करके बताइए। संविधान के भाग और अनुसूचियां आप लोग पढ़कर ही जाएंगे, चाहे जो भी हो जाए, सबको ये करके जाना है, ठीक है, याद रखिएगा। तो भाग तीन में आपका जो है दिए गए हैं क्या? मौलिक अधिकार। भाग दो में नागरिकता दी गई है, याद रखिएगा। तो भाग तीन आपका ये वाला करेक्ट होगा। अगला देखिए, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो समान नागरिक संहिता से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है, अब आप लोग बताइए। यहाँ पर आपको मैंने बताया था अनुच्छेद चवालीस, कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 44 मैंने आपको बताया है। आर्टिकल 44 में आपके जो हैं समान नागरिक संहिता की बात कही गई। किसकी? समान नागरिक संहिता की बात कही गई है। मैंने आपको बताया था भारतीय संविधान का भाग चार, कौन सा? भारतीय संविधान का भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक जो है आपके डीपीएसपी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जिन्हें कहते हैं, डीपीएसपी का जो है आपका उल्लेख किया गया है। इसमें आपका अनुच्छेद चवालीस जो है, कौन सा अनुच्छेद चवालीस जो है आपका ये है नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता। थोड़ा सा याद करेंगे तो सब कुछ याद आएगा आपको, हो आपको, और सब आपके हाथों में है। बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा रिवीजन करना है। भारत के वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के वित्त आयोग की नियुक्ति बताइए कौन करता है, ये मैंने आपको बताया हुआ है, याद करिए थोड़ा सा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280, कौन सा अनुच्छेद 280 का संबंध किससे? वित्त आयोग से है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 के तहत प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद, प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद वित्त आयोग का गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद 280, अनुच्छेद 280 का सब क्लोज वन जो है हमारा, इसके तहत वित्त आयोग की नियुक्ति हमारे प्यारे राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति जो वर्तमान में होंगे वही वित्त आयोग का जो है नियुक्ति करते हैं, ठीक है। वित्त आयोग एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों से मिलकर बनता है। किससे? इसमें पांच सदस्य होते हैं टोटल, जिनमें से एक तो अध्यक्ष होंगे, एक अध्यक्ष होंगे, ठीक है, एक अध्यक्ष होते हैं और बाकी इनके चार क्या होते हैं? सदस्य होते हैं। एक अध्यक्ष होते हैं, बाकी इनके चार क्या होते हैं? सदस्य होते हैं। अब तक पंद्रह वित्त आयोग का आपका जो है गठन हो चुका है और आपके जो पंद्रहवें वित्त आयोग हैं वर्तमान में कौन है? पंद्रहवें वित्त आयुक्त कौन है? याद रखिएगा, पंद्रह पंद्रहवें वित्त आयोग जो है आपके वित्त आयोग के अध्यक्ष जो है आपके एन के सिंह है। कौन है? एन के सिंह है, याद रखिएगा।
पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष very very important N K Singh है, एन के सिंह। याद रखेंगे आप लोग कि नहीं, कमेंट करके बताइए सभी लोग। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा भारत के राष्ट्रपति। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया? तो बताइए भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया था? मैंने आपको बताया है कि जो तिहत्तरवां आपका संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 1992 में हुआ था, है ना। इसके द्वारा भारतीय संविधान में भाग आपका कौन सा जोड़ा गया था? भाग नौ आपका जोड़ा गया था, याद रखिएगा, ठीक है। और भाग नौ का संबंध पंचायतों से, किससे? पंचायतों से संबंध है। तो भाग नौ यानी कि आपका पच्चीस का ई आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक। मूव करते हैं अभी अगले क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि पारसेक डैश की इकाई है। बताइए पारसेक किसकी इकाई है? तो आपकी जो पारसेक है ये लंबाई या दूरी के मापन की सबसे बड़ी इकाई है। किसकी? लंबाई या दूरी के मापन की सबसे बड़ी इकाई मानी जाती है, जो आपकी अंतरिक्षीय दूरियों के मापन में प्रयुक्त होती है। कभी भी जीवन में पूछा जाए कि अंतरिक्षीय दूरियां जो होती हैं उनके मापन में क्या प्रयुक्त होता है, तो पारसेक, ठीक है। अंतरिक्षीय, अंतरिक्षीय दूरी, अंतरिक्षीय दूरियों के मापन में प्रयुक्त, मापन में प्रयुक्त, याद रखेंगे आप लोग। अंतरिक्षीय दूरी के मापन में प्रयुक्त क्या होता है आपका? पारसेक प्रयुक्त होता है, ठीक। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ज़रूर से याद रखना है, ठीक है। अगर आपसे पारसेक का पूरा नाम पूछा ली, पूछ लिया जाए तो P A R S E C, ये जो है इसका पूरा जो नाम है, संक्षिप्त रूप इसका जो है वो आप याद रखिएगा क्या है, ठीक है। पैरालेल्टिक सेकंड, ठीक है, P A R A L L A C T I C S E C O N D, ठीक है, याद रखिएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक सीधी सड़क पर कार की गति डैश गति का उदाहरण है। तो एक सीधी सड़क पर कार की गति जो है या किसी वाहन की गति एक हमारे जो है रेक्टिलीनियर मोशन का उदाहरण होता है। किसका? रेक्टिलीनियर मोशन का उदाहरण होता है। रेक्टिलीनियर मोशन यानी कि रेखीय गति का उदाहरण होता है। एक सीधी सड़क पर कार की गति या किसी भी वाहन की गति, आपकी स्कूटी की गति, साइकिल की गति क्या कहलाएगी? रेक्टिलीनियर मोशन कहलाएगी, है ना। रेखीय गति में कोई पिंड एक सीधी सरल रेखा में गति करता है। क्या होता है रेखीय गति में? कोई भी आपका जो होता है, कोई भी आपका जो पिंड होता है वो एक सीधी रेखा में आपका गति करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, एक तत्व के समस्थानकों में डैश होते होती हैं, क्या होते हैं? तो किसी भी तत्व के समस्थानक, समस्थान यानी कि आइसोटोप्स जिन्हें कहते हैं, आइसोटोप्स। किसी भी तत्व के समस्थानक जो होते हैं आइसोटोप्स होते हैं, उनमें प्रोटोनों की प्रोटोनों की संख्या समान होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। क्या होता है, मैंने आपको बताया कि आपके जो आइसोटोप्स होते हैं उनमें प्रोटोनों की संख्या समान होती है। याद रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। इनमें क्या होता है, प्रोटोनों की संख्या समान होती है, समान।
ठीक, प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, अर्थात इनके परमाणु क्रमांक समान होंगे, क्योंकि परमाणु क्रमांक क्या होता है? प्रोटॉनों की संख्या होता है। अर्थात, अर्थात क्या होगा? अर्थात परमाणु क्रमांक क्या होगा? परमाणु क्रमांक समान होता है, समान होता है। लेकिन, लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, बस ये आपको याद रखना है। लेकिन, लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या किसकी? न्यूट्रॉनों की संख्या कैसी होती है? भिन्न भिन्न होती है। ठीक है, भिन्न भिन्न होती है। ठीक है, याद रखेंगे। अर्थात समस्थानिकों की द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होगी। क्या होगी? समस्थानिकों की, जिन्हें आइसोटोप्स कहते हैं, समस्थानिकों की क्या होगी? द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न की द्रव्यमान, द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होती है। ठीक, भिन्न भिन्न होती है। अभी आप काफ़ी सारे प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, मैं तो जब तक पेपर नहीं होगा मैं तो सॉल्व करवाऊंगी चाहे जो हो, तो आपको बहुत मतलब अच्छी प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी, इस लेवल की हो जाएगी कि जब आप पेपर में बैठेंगे तो आपको कुछ नया नहीं लगेगा, सब ऐसे ही लगेगा। तो अब आप अपना आंसर मैच कर लीजिए, कौन सा ऑप्शन मैच होता है बताइए। 28 का आपका सी मैच होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, प्रोटॉनों की संख्या समान होती है हमारे आइसोटोप्स में, समस्थानिकों में। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपके सामने ही है। निम्नलिखित में से किसे आनुवांशिकी का जनक माना जाता है? तो आनुवांशिकी का जनक हम किनको मानते हैं बताइए आप लोग। 29 का सिंपल सा क्वेश्चन हो, क्वेश्चन है, आनुवांशिकी का जनक हम किन, जनक किसको मानते हैं? हम बी को मानते हैं, मेंडल को मानते हैं। किनको? मेंडल को मानते हैं। याद रखेंगे आप लोग कि नहीं? जल्दी से फटाफट से बताइए कि हाँ याद रखेंगे। फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवांशिकी का जनक का क्या मतलब है? Father of genetics, father of genetics, ठीक है, फादर ऑफ जेनेटिक्स। ठीक, अरस्तु, अरस्तु को क्या कहते हैं हम? अरस्तु को हम कहते हैं फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। थियोफ्रेस्ट को वनस्पति विज्ञान के जनक कहते हैं। थियोफ्रेस्ट को याद रखिएगा, थियोफ्रेस्ट, थियोफ्रेस्ट क्या कहते हैं इनको? इनको हम कहते हैं वनस्पति, वनस्पति विज्ञान के जनक, फादर ऑफ क्या कहते हैं? Father of botany, father of botany, याद रखिएगा आप लोग। ठीक, उसके बाद जेम्स हटन को क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं फादर ऑफ जियोलॉजी। क्या कहते हैं? फादर ऑफ जियोलॉजी। ठीक है, भूगर्भ शास्त्र के जनक जेम्स हटन। ठीक है, याद रखिएगा। फादर ऑफ आपके फिजियोलॉजी यानी कि शरीर क्रिया विज्ञान के जनक कौन है? शरीर क्रिया विज्ञान, शरीर क्रिया विज्ञान शरीर क्रिया विज्ञान के जनक कौन है? सबके सब आपके लिखे होने चाहिए, ठीक है, जो जो मैंने बोले हैं वो भी। तो फादर ऑफ आपके जो हैं फिजियोलॉजी, जिन्हें आप कहते हैं शारीरिक क्रिया विज्ञान के जनक, तो ये आपके कौन है? क्लाउड, कौन है? क्लाउड, क्लाउड वर्नार्ड है। क्या? क्लाउड वर्नार्ड, ठीक। आगे मूव करते हैं, अगला क्वेश्चन हमसे क्या है, किस रक्त समूह को सर्वग्राही कहते हैं? अब बताइए इनमें से कितने लोग ऐसे हैं जो सर्वग्राही हैं? तो सर्वग्राही कौन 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 होता है? जिनका ब्लड ग्रुप क्या होता है? ए बी पॉजिटिव रक्त वाले लोगों को सर्वग्राही कहते हैं। ये लोग किसी भी रक्त वर्ग वाले व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकते हैं। और रक्त वर्ग ओ जो आपका होता है या ओ पॉजिटिव जो होता है उनको हम क्या कहते हैं? सर्वदाता कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वदाता कहते हैं। अर्थात ये किसी भी व्यक्ति को अपना रक्त दे सकते हैं। दाता का मतलब क्या होता है? देने वाला। ग्राही का मतलब क्या होता है? ग्रहण करने वाला। सबसे ग्रहण कर सकते हैं ये भी वाले, ठीक। तो अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि कौन सा है आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा। कमेंट करके बताइए किस किस का रक्त वर्ग जो है आपका ए बी पॉजिटिव है और ओ पॉजिटिव है। जल्दी जल्दी बताइए, जब ज़रूरत होगी तो आप ही लोगों को मैं पुकारूंगी फिर, ठीक। वैसे भी मेरे मेरे अंदर ब्लड की कमी है, आप लोगों से मैं लूँगी। जिस जिसने बोल दिया कि मैम मेरा ओ है तो मैं उससे ज़रूर लूँगी, आप दाता हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग, कितना अच्छा क्वेश्चन है ये वाला। ये देखिए आप, अभी तक ऐसा होता था हर एक क्वेश्चन ऐसा जो आता था इस टाइप का, उसमें आपका जो है सीरीज़ बन जाती थी। यहाँ पर सीरीज़ नहीं बन रही क्योंकि यहाँ पॉइंट है, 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 यहाँ कहीं ऊपर पॉइंट नहीं है, जिस वजह से आप, आपको सीरीज़ बनानी पड़ेगी। आपको जो है A cube plus B cube का फॉर्मूला बनाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक, ताकि नीचे वाला जो आपका है वो कट जाए। तो आइए इसको मैं आपको सिखाती हूँ कैसे बनाना है। जैसे यहाँ पर सेवन सेवेंटी फाइव लिखा है, आपको क्या बनाना है, इसको सतहत्तर दशमलव पाँच बनाना है, क्योंकि हमें नीचे वाले के जैसा बनाना है, है ना, क्योंकि नीचे वाले से हमें कट करना है ऊपर वाले को, तभी तो हम नीचे वाले के जैसा बना रहे हैं। तो अगर हमें सात सौ पचहत्तर को हमें इस तरीके से बनाना है तो मैं आपसे कह रही हूँ कि आप दस से गुणा कर लीजिए। अगर दस से गुणा करेंगे तो दस से भाग भी करना होगा आपको, है ना। तो आप क्या करिए, सात सौ पचहत्तर में दस से भाग करिए। अब आप लोग दस साते सत्तर हो जाएगा, यहाँ से सात बचा पाँच लिया, फिर आपने दस साते सत्तर हो गया, यहाँ से पाँच बचा, दशमलव लगाया, एक जीरो बढ़ाया, दस पन्ना पचास हो जाएगा आपका, कट गया। यानी कि आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आएगा, सतहत्तर दशमलव पाँच आया। तो आप इस चीज़ को समझ गए कि आपको क्या करना है, इसमें दस से गुणा और दस से भाग किया आपने। देखिए मैं आपको समझाती हूँ, दस से भाग किया आपने, दस से गुणा किया। अगला जो राशि है उसको देखिए, अगला भी आपका सात सौ पचहत्तर है, इसमें भी आप दस से गुणा दस से भाग कर लीजिए। अगला आपका सात सौ पचहत्तर है, इसमें भी आपने दस से गुणा दस से भाग कर लेना है, प्लस है बीच में, ठीक है। अगली वाली को भी ऐसे ही करना है आपको, जैसे दो सौ पच्चीस लिखा है तो इसको दस से गुणा कर लीजिए और आप दस से भाग और दस से गुणा कर लीजिए। फिर आपका कितना है, दो सौ पच्चीस है आपका, है ना, दो सौ पच्चीस।
तो 225 में भी आपको क्या करना है, आप 10 से भाग कर लीजिए, 10 से भाग करेंगे तो गुणा भी करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए, ठीक है। अगला 225 में भी ऐसे ही करिए, अगले 225 में ऐसे ही कर लीजिए आप, ठीक। अब नीचे वाले को अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए आप, ठीक है। नीचे वाला अभी आप ले लीजिएगा, रुक जाइए थोड़ा सा भी, ठीक। देखिए यहाँ पर आप, अब जब आप इसमें 10 से भाग करेंगे ये वाला है तो कितना आएगा, सतहत्तर दशमलव पाँच आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई टेन होगा। फिर मल्टीप्लाई बाई क्या है, सेवन सेवेंटी फाइव, फिर भाग करेंगे तो सतहत्तर दशमलव पाँच होगा। इतने को आपने सॉल्व कर लिया, मल्टीप्लाई बाई टेन आपका था ही, मल्टीप्लाई बाई टेन। फिर इसको देखिए, इसको सॉल्व करिए तो सतहत्तर दशमलव पाँच आ गया है ना, मल्टीप्लाई बाई टेन था। ऐसे ही आगे क्या हो जाएगा, बाईस दशमलव पाँच हो जाएगा गुणा दस हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, बाईस दशमलव पाँच हो जाएगा गुणा दस हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, बाईस दशमलव पाँच हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। नीचे अब आप लिख लीजिए, नीचे कितना था, सतहत्तर दशमलव पाँच का स्क्वायर प्लस बाईस दशमलव पाँच का स्क्वायर माइनस सतहत्तर दशमलव पाँच गुणा बाईस दशमलव पाँच, यही है ना। अब आप ध्यान से देखिए अपनी प्यारी आंखों से, अब आपको क्या देखना है, ये जो आपको दिया गया है इसमें देखिए, आप देखिए यहाँ पर दस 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 यानी कि एक हज़ार हो जाएगा ये। तो आप क्या करेंगे, एक हज़ार लिख सकते हैं आगे में। इसके बाद यहाँ सॉल्व करें क्योंकि जगह नहीं है। आगे क्या हो जाएगा, सतहत्तर दशमलव पाँच एक बार, दो बार, तीन बार, यानी कि मैं होल यहाँ पर कर सकती हूँ, ऐसे क्यों कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। फिर क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए दस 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 तीन बार, यानी कि एक हज़ार हो जाएगा, एक ही हज़ार होगा ना, दस का दस से गुणा करो फिर दस से करो तो एक हज़ार आता है। फिर क्या हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा टू ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव का होल क्यू हो जाएगा यहाँ पर। नीचे आप यहाँ पर अभी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, अदरवाइज़ अभी मैं आपको बताती हूँ नीचे वाला आप अभी रहने दीजिए क्योंकि जगह नहीं है। अब आप एक हज़ार कॉमन ले लीजिए, एक हज़ार जब आप कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा आपका, देखिए सतहत्तर दशमलव पाँच का क्यूब प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए बाईस दशमलव पाँच का क्यूब, ठीक। अब आप यहाँ पर मैं इसको हटाती हूँ, फिर मैं आपको अब बताती हूँ, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा क्या बचा था आपका, एक हज़ार यहाँ पर आगे था आपका, था ना आपका आगे, और अंदर आपका क्या था, सेवन सेवन पॉइंट फाइव का क्यूब, ठीक। फिर यहाँ पर क्या था आपका, यहाँ पर था आपका ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव का क्यूब, इतना था आपका, है ना। और नीचे आपका क्या था, यहाँ पर आपका सतहत्तर दशमलव पाँच का स्क्वायर था प्लस बाईस दशमलव पाँच का स्क्वायर था, और प्लस आपका माइनस यहाँ पर क्या था, सतहत्तर दशमलव पाँच मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी टू पॉइंट five इतना था। अब इस फॉर्मूला को आप अप्लाई कर दीजिए, जो आपने फॉर्मूला पढ़ा है तो आपका आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, seven seventy five seventy seven point five plus आपका क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है ना। और क्या होता है आपका सतहत्तर दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर बाईस दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा सतहत्तर दशमलव पाँच मल्टीप्लाई बाई बाईस दशमलव पाँच। सिंपल सा है। अब फॉर्मूला ही आपको ओपन करना था, बस मैं आपको बता रही हूँ, हालांकि इतना नहीं मैंने मुझे बताने की ज़रूरत थी, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ कि आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और यही तो नीचे आपका लिखा हुआ है, है ना, देख लीजिए अब अपनी प्यारी आंखों से आपका ये पूरा जो है इससे कैंसिल हो जाएगा। बचा क्या आपका, आप देख लीजिए बचा आपका कितना है, आपका यहाँ पर बचेगा एक हज़ार, आपका यहाँ पर बचा था, है ना, ये वाला एक हज़ार, तो एक हज़ार बचा है आपका, मल्टीप्लाई बाई आपका देखिए ये बचा हुआ है कितना, सतहत्तर दशमलव पाँच प्लस बाईस दशमलव पाँच। बस सॉल्व कर लीजिए इसको, इन दोनों को जोड़िए तो कितना हो जाएगा, पाँच पाँच दस का ज़ीरो हासिल की एक, सात और दो नौ और एक दस का ज़ीरो हासिल की एक, सात और दो नौ और एक दस, यानी कि पॉइंट एक, एक के बाद आपका पॉइंट लग जाएगा, यानी कि यहाँ पर सौ हमारा है और यहाँ पर हमारा क्या है एक हज़ार है। एक हज़ार और सौ को मल्टीप्लाई कर लीजिए आप लोग तो कितना आ जाएगा, ओबियस सी बात है एक हज़ार और सौ को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एक लाख आपका आंसर आ जाएगा। मैच कर लीजिए एक लाख किस में लिखा हुआ है, ये वाला आपका एक लाख है, तो आप इसका मैच कर लिया आपने, सही हो गया ये वाला ऑप्शन आपका। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी संख्या में पहले पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हो होती है, फिर पंद्रह प्रतिशत की कमी होती है, तो इसका परिणाम इतना आता है। यदि उसी संख्या में पहले इतना प्रतिशत कमी हो, फिर इतने प्रतिशत की वृद्धि हो और फिर इतने की कमी हो, तो परिणामी संख्या क्या होगी। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, हम कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। अब जितना ये जलेबी की तरह घुमाया है इसने, अब जलेबी नहीं आपको करना है, आपको बिल्कुल लड्डू की तरह सिंपल करना है इसको क्वेश्चन को, ठीक है। इतना जलेबी की तरह घुमाना नहीं है। देखिए मैं आपको बताती हूँ आपको क्या करना है। आपको कुछ नहीं करना, आपको कह रहे हैं कि पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि फिर पंद्रह प्रतिशत की कमी की गई, पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि की गई, वृद्धि को मैं अप एरो से दर्शाऊंगी, इन कमी को मैं डाउन एरो से दर्शाऊंगी, ठीक है। आप समझ गए। पंद्रह प्रतिशत का मतलब क्या है, पंद्रह बटे सौ, यहाँ पर भी पंद्रह बटे सौ, पाँच से कट करिए, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस जीरो, पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ पर क्या होगा, पाँच दूनी दस जीरो, यानी कि इतना हो गया। अब यहाँ पर मैंने क्या कहा था आपको कि जब भी आपका पंद्रह प्रतिशत की यहाँ पर वृद्धि की जाएगी तो पहले कोई बीस था, अब उसमें वृद्धि की गई यानी कि बीस था, तीन और जोड़ दो तो तेईस बन गया होगा, है ना, ऑब्वियस सी बात है। पहले कोई बीस था, अब कहने की कमी की गई है, यानी कि बीस में जब तीन की कमी करेंगे तो कितना होगा, सत्रह होगा। मल्टीप्लाई करिए इनको, मल्टीप्लाई करेंगे तो जब बीस से बीस में गुणा करेंगे तो कितना होगा, चार सौ होगा। इसको मल्टीप्लाई करिए फटाक से, मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री नाइन्टी वन आएगा। अब आप क्वेश्चन को पढ़िए अब, ठीक है। कह रहे हैं तो इसका परिणाम क्या होता है, इतना करने पर यदि किसी संख्या में पहले पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि की फिर कमी की तो हमें परिणाम ये प्राप्त हुआ। कह रहे हैं कि परिणाम हमें ये प्राप्त हुआ है। परिणाम कौन सा होगा? परिणाम तो हमारा ये वाला होगा ना, बाद वाला, सिंपल सी बात है। संख्या हमारी ये वाली होगी, सिंपल सी बात है, इसको समझिए। संख्या ये होगी, जो इन्होंने जलेबी तरह घुमाया हमें, तो जलेबी घुमाने के बाद हमें जो परिणाम मिला है, क्या मिला है हमें? ये वाला परिणाम मिला है। कह रहे हैं परिणाम ये है, मैंने कहा था कॉन्ट्राडिक्टरी, अब ये कह रहे हैं कि हमने तो इतना परिणाम देखा है और आप कह रहे हैं इतना आया, तो मैंने कहा था इन दोनों को बराबर कर दो, यानी कि थ्री नाइन्टी वन जो है आपका कितना के बराबर है, आपके सेवन एटी टू के बराबर है। यानी कि एक किसके बराबर होगा, दो के बराबर होगा। कट करिए, बिल्कुल दो बार भाग जा रहा है, सिंपल ओरल कैलकुलेशन है ये पूरी, दो बार जा रहा है। यानी कि एक आपका जो है रिप्रेजेंट करता है दो को, तो यहाँ चार सौ कितने को रिप्रेजेंट करेगा, आठ सौ को। यानी कि संख्या क्या आ गई भाई, आठ सौ संख्या आ गई, सिंपल सी बात है, संख्या आठ सौ आ गई। संख्या कितनी आई है, आठ सौ आ गई, आपने निकाल ली, वेरी गुड। अब कह रहे हैं यदि उसी संख्या में पहले पच्चीस प्रतिशत कमी, फिर पच्चीस प्रतिशत वृद्धि, फिर बीस प्रतिशत कमी होती तो परिणामी संख्या क्या है। अब फिर से इन्हें जलेबी घुमा दी आपकी, आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं सोचना है। कह रहे हैं पच्चीस प्रतिशत की क्या कह रहे हैं, कमी कह रहे हैं, कमी डाउन एरो, पच्चीस प्रतिशत वृद्धि अप एरो, अगेन बीस प्रतिशत की क्या कह रहे हैं, कमी, सो आप डाउन एरो से दर्शाइए। पच्चीस प्रतिशत का मतलब है पच्चीस बटे सौ, इसका मतलब है पच्चीस बटे सौ, यहाँ पर बीस बटे सौ, पच्चीस चौका क्या होता है सौ, पच्चीस चौका सौ, बीस पंचे सौ। अब यहाँ पर देखिए ये डाउन है, ये अप है और ये आपका डाउन है। पहले कोई चार था, कह रहे हैं कि आपका जो है घट गया, मतलब कमी हो गई, तो पहले कोई चार था, अब कितने की कमी हो गई, एक की कमी हो गई, तो तीन बचा होगा, है ना, सिंपल सी बात है, तीन बचा होगा। पहले कोई चार था, कह रहे हैं कि बढ़ गया, देखिए अप एरो यानी कि बढ़ गया, तो कितना हो गया, पाँच हो गया। अब यहाँ पर देखिए कि पहले कोई पाँच था आपका, अब कह रहे हैं कि डाउन हो गया यानी कि कम हो गया, कमी हुई ना, कमी हुई का मतलब क्या है, कोई पहले पाँच था, कमी हुई एक की, तो कितना होगा, चार होगा। देख लीजिए इसको आप मल्टीप्लाई करिए, चार चौको सोलह, सोलह पंचे क्या होता है, सोलह पंचे अस्सी होता है, सिंपल सा है यहाँ तो, पाँच चौका बीस तिया साठ होता है, ठीक। तो ये क्या होगी, पहला आपका संख्या होगी, देखिए संख्या होगी, कह रहे हैं उसी संख्या में पहले इतना किया गया फिर इतना किया गया, तो संख्या में किया गया और परिणाम हमें ये प्राप्त हुआ है, हमें ये परिणाम प्राप्त हुआ है, ठीक। देख रहा हूँ ध्यान से आप देख लीजिए, आप यहाँ पर आपको परिणाम ये प्राप्त हुआ, ठीक। आपने देखा कि संख्या तो हमारी आठ सौ आई थी, अभी आपने निकाला था, यानी कि जो अस्सी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आठ सौ को, तो आपका अस्सी रिप्रेजेंट कर रहा है जब आठ सौ को, तो यानी कि एक आपका रिप्रेजेंट करेगा कितने को, दस को। तो यहाँ देखिए आपका परिणाम छः साठ आया है, साठ आया है, यानी कि एक आपका दस को रिप्रेजेंट करा तो साठ किसको रिप्रेजेंट करेगा, वो भी सी बात है साठ गुणा दस को, यानी कि छः सौ को, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कुछ आपको करना नहीं था, इतना सिंपल सा क्वेश्चन था, जैसा ये कह रहे हैं बस वैसे करते जाइए खाली। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए, देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, कौन सा? आपने ये फॉर्मूला पढ़ा है ए प्लस बी का whole square plus A minus B का whole square equals to two A square plus B square. Formula नहीं पढ़ा है तो आप बना सकते हैं, सिंपल सी बात है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दीजिए, यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर खोल दीजिए, यही आएगा आपका। ठीक, अब इसी को आपको देखना है, करते जाना है। ये देखिए आपका क्या बन रहा है, ये बन रहा है कि नहीं, ये देखिए पूरा का पूरा ये आपका यही वाला चीज़ लिखी हुई है, यानी कि ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, टू ए स्क्वायर को क्या मानेंगे आप, ए स्क्वायर आपका होगा नाइन सिक्सटी फोर, क्या होगा नाइन सिक्सटी फोर का स्क्वायर हो जाएगा। बी आपका क्या होगा, ये बाद वाली वैल्यू फाइव सेवेंटी एट का स्क्वायर हो जाएगा। और नीचे आप देख लीजिए आपका क्या है, नीचे आपका नाइन सिक्सटी फोर का स्क्वायर है, यहाँ पर फाइव सेवेंटी एट का स्क्वायर है। आई थिंक कट गया ये तो, है ना, तो दो ही बचा अब आपका, सो दो आपका आंसर आ जाएगा। बताइए कौन सा ऑप्शन मैच होता है, डी ऑप्शन मैच होता है। सिंपल कैलकुलेशन आती है पेट के एग्जाम में, मैं अभी भी आपको कह रही हूँ मैथमेटिक्स से डरना नहीं है आपको, ठीक है। अब अगला देखिए, आपको इस तरीके से दिया गया है सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत को निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न जो है अभिव्यक्त करती है। और इससे सिंपल और क्या चाहेंगे आप, सैंतीस सही एक बटे दो मैंने आपको सिखाया है कि ये आपका लिखा होता है तो इसमें मल्टीप्लाई करते हैं फिर यहाँ जोड़ देते हैं, यानी कि सैंतीस गुणा दो प्लस एक बटे दो क्या होगा, यहाँ पर आप कर लीजिए तो पचहत्तर बटे दो आपका आ जाएगा। लेकिन ये प्रतिशत में है, ध्यान से देखिए प्रतिशत में इन्होंने भिन्न कहा है। अभी तो आपने सिर्फ इतनी इतनी सी चीज़ को सॉल्व किया, आपने प्रतिशत को अभी सॉल्व नहीं किया। मैंने आपको समझाया था प्रतिशत में आपको निकालना हो तो क्या होगा, जब आपका इस तरीके से होता है तो हम नीचे सौ लिखते हैं, है ना, ठीक। तो आप पच्चीस से काट लीजिए, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, क्या हो जाएगा तीन बटे आठ हो जाएगा। मैच कर लीजिए तीन बटे आठ को ही मैच हो रहा है कि नहीं, हाँ बी मैच होता है। अगला देखिए आप, अगला क्वेश्चन क्या है, आठ वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात नौ अनुपात दस था, अब से चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात इतना होगा। सी की वर्तमान आयु क्या है यदि ए यदि उसकी आयु ए से छः वर्ष अधिक है। हम ये भी बता देंगे क्या है। आप मान लीजिए कि आठ वर्ष पहले क्या है, ए और बी की आयु आपको जो यहाँ पर नाइन इस टू टेन दी गई है, तो आप ए की आयु नाइन एक्स मान सकते हैं और बी की आयु क्या मानेंगे, टेन एक्स मानेंगे, है ना, टेन एक्स मान लेंगे आठ वर्ष पहले। आप कह रहे हैं चार वर्ष बाद, आठ वर्ष पहले इतनी थी, चार वर्ष बाद कह रहे हैं कि चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात इतना हो जाता है। कितने वर्ष बाद, चार वर्ष बाद, है ना। तो चार वर्ष बाद इनकी आयु क्या हो जाएगी, ये समझने वाली बात होती है, बाकी आप आसानी से सब कुछ समझ जाएंगे, ठीक। जैसे मैं आपको एक साइड में एग्जाम्पल समझाती हूँ, ध्यान से समझिएगा। जैसे ये कह रहे हैं, मैं अभी वर्तमान की बात करें दो हज़ार बाईस चल रहा है, आठ वर्ष पहले यानी कि आठ घटाइए इसमें से तो दो हज़ार चौदह हो जाएगा। दो हज़ार चौदह में अनुपात नौ अनुपात दस था, ठीक है।
अब चार वर्ष बाद, अब से चार वर्ष बाद, अब से का मतलब क्या है, इससे होगा ना, सिंपल सी बात है। अब से का मतलब वर्तमान से चार वर्ष बाद, यानी कि दो हज़ार छब्बीस में आपको दिया गया है कितना, बारह अनुपात तेरह यहाँ पर दिया गया है। तो यही आपको समझना है जो मैंने आपको यहाँ पर रफली समझाया है कि आपका दो हज़ार चौदह में यहाँ पर दिया गया है तो दो हज़ार बारह में आपका कितना होगा। तो आप क्या करेंगे, नाइन एक्स प्लस कितना जोड़ देंगे, आठ जोड़ देंगे, तो बी की आयु कितनी हो जाएगी वर्तमान में, बी की आयु आपकी दस एक्स प्लस कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। देखिए आप लिखा हुआ है यही आपसे, ठीक। तो अब आपसे कहना है कि अब से चार वर्ष बाद, तो अब से चार वर्ष बाद क्या होगा, मैं निकाल लेती हूँ। अब से चार वर्ष बाद क्या होगा, अब से चार वर्ष बाद ए की आयु क्या हो जाएगी, nine x plus eight plus four हो जाएगी। बी की आयु क्या हो जाएगी, ten x plus eight plus four हो जाएगी। सिंपल सी बात है, नाइन एक्स प्लस आठ चार बारह और यहाँ पर दस एक्स प्लस आठ चार बारह हो जाएगा, बी की आयु आ गई। कह रहे हैं कि भाई चार वर्ष बाद आयु का अनुपात इतना है, तो हमें ए और बी की आयु पता है, हम अनुपात देख लेते हैं भाई कितना है। हम तो कह रहे हैं कि nine x plus twelve upon ten x plus twelve है, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है इतना है तो बराबर कर दो भाई, बराबर कर दो, एक्स की वैल्यू आप निकाल लो, सिंपल सी बात हो गई है। तो अब कर लीजिए। जब कभी भी परीक्षा में प्रश्न ऐसा आए तो वर्तमान से आप देखा करिए, रफली कर लिया करिए कि वर्तमान में ये है तो आठ वर्ष पहले का मतलब क्या है, दस वर्ष पहले का मतलब क्या है, बीस वर्ष पहले का मतलब क्या है। फिर कह रहे हैं चार वर्ष बाद, तो अब से चार वर्ष बाद का मतलब क्या है, वर्तमान से चार वर्ष बाद। यहाँ से आप एक्स की वैल्यू यहाँ पर कैलकुलेट करिए फटाफट से, तो आपकी कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी चार आएगी। ठीक है, करके देखिए आप लोग, चार आएगी ना। तो अब आपसे यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि सी की आयु क्या है, यदि उसकी आयु ए से छः वर्ष अधिक है, तो पहले तो हम ए की आयु निकाल लेते हैं, तब तो हम सी की बताएंगे, है ना। तो हम ए की किस आयु को निकालेंगे आप बताइए, हम ए की वर्तमान आयु को देखेंगे, ये हमेशा याद रखना है। हम निकालेंगे क्या, ए की वर्तमान आयु। ए की वर्तमान आयु क्या है, नाइन एक्स प्लस एट है, तो ए की वर्तमान आप निकाल लीजिए, ए की वर्तमान आयु क्या है, नाइन एक्स प्लस एट है। नाइन एक्स की वैल्यू आपने कितनी निकाली, चार निकाली है, आपका आठ ऑलरेडी प्लस में था ही, नौ चौका छत्तीस प्लस आठ, ठीक है, छत्तीस प्लस दस कितना होता है, छियालीस में से दो घटाइए तो कितना हो जाएगा, चवालीस, यानी कि चवालीस वर्ष आ जाएगी। कह रहे हैं कि सी जो है ए से छः वर्ष अधिक है, तो सी की आयु आप नहीं निकाल पाएंगे, चवालीस प्लस छः पचास वर्ष आ गई। वेरी गुड, आप सब तो होशियार हो गए यार, ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा अब, है ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक क्वेश्चन आपको ये अलग मिला, ऐसा क्वेश्चन आता है परीक्षा में, तो अब आपको मेथड पता होना चाहिए, खाली आप कर लोगे। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी यहाँ पर सही है, तो शब्द की वर्तनी आपको बताना है कौन सी आपकी जो है सही है। अनुग्रहित, अनुग्रहित कैसे लिखा जाता है, अनुग्रहित ऐसे लिखा जाता है आपका अनुग्रहित, ठीक है। मैच कर लीजिए कौन सा मैच हो रहा है, अनु अनु अनु, कौन सा मैच हो रहा है, डी मैच हो रहा है आपका, है ना। वीरों का कैसा हो वसंत कविता किसने लिखी है? तो वीरों का कैसा हो वसंत सुभद्रा कुमारी चौहान जी की आपकी जो है कविता है, बहुत ही प्यारी कविता है, चौहान जी की है, ठीक है। सुमित्रा नहीं है, सुभद्रा है, ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला देखिए, किसकी पूर्व से कोई आशा ना, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसे क्या कहते हैं? जिसकी पूर्व से कोई आशा नहीं होती है वो क्या होता है? अप्रत्याशित होता है। क्या होता है? अप्रत्याशित होते होता है। और जिसे बुलाया ना गया हो वो क्या होता है? अनाहूत होता है। अनाहूत किसे कहते हैं? जिसे बुलाया ना गया हो। क्या? जिसे बुलाया ना गया हो, जिसे बुलाया ना गया हो, है ना। अगला है अकाल का पर्यायवाची है। अकाल का पर्यायवाची होता है आपका दुर्भिक्ष होता है। क्या होता है? दुर्भिक्ष होता है। भुखमारी, दुष्काल, कुकाल, ये सब क्या है? पर्यायवाची। अकाल के पर्यायवाची होते हैं दुर्भिक्ष होता है, भुखमारी होता है, दुष्काल होता है और कुकाल होता है, ठीक है। अगला देखिए, आकाश शब्द का विलोम क्या होगा? आकाश का क्या होगा विलोम? पाताल। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो छोटे से थे तब पढ़ते आ रहे थे। अब यहाँ पर हमसे क्या है, ये हमारा पैसेज दिया गया है, थोड़ा सा आपको जो है यहाँ पर पढ़ने में दिक्कत होगी, लेकिन मैं आपको जो है पढ़ के बताती हूँ तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं पढ़ती हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। But before I couldn't be inspired by the amazing people, I had to I has to cleanse लिखा है ना, आई हैज़ टू क्लींस लिखा है, C L E A N S E, cleanse my food. I है I know my weakness. Just last week Facebook memories remind me of a pizza party I didn't have two years ago and ended up and uh, ordering a chicken dominator with garlic bread stick and an jalapeno, J A L A P E N O. किसी किसी के मुंह में पानी आ जाएगा, <laughs> तो पेशेंस बनाए रखिएगा, ठीक है। Jalapeno cheese dip. As so much for day one of the couch to five K training. I stayed ring to ring on my right on right on that couch. So far I have unfollowed BuzzFeed Tasty, Tastemade, even their even their adorable teeny kitchen, and several people who have the enviable advantages of being able to eat as much as they want and not put on weight. By my calculation, dark chocolate is healthy, so I am still following Earthslope. P A S C A T I लिखा है, पास का टी, एंड आगे लिखा है एंड मैसोन एंड कंपनी, ठीक है। आगे देखते हैं, when I finally found a gym I like with the best trainer I have had, I unabashedly share my workout every day. From saying away from the full length pictures, I reached a point where I could share I could share videos of myself deadlifting, deadlifting and doing back squat with the barbell.
Across my shoulders. I gave it gave me accountability. I challenged myself myself to go to the gym for 30 classes straight and I did it, which reminds me it's time to start a new challenge. अब आपको यहाँ से साफ दिखेगा, पिछला वाला थोड़ा सा आपको लाइट दिख रहा था, बट मैंने पढ़ा है तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो गया होगा। देखते हैं, post related to which topic does the writer want to remove from her feed. तो किस टाइप का पोस्ट था वो? फूड वाला है ना, कैसा था? फूड वाला। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है हमसे, वन मिनट आप दीजिएगा, आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा अभी। What has the writer succeeded in doing, किस में होता था? तो वो था attended in thirty gym thirty gym classes without a break. देखिए आपने वो चीज़ें जो मैंने बोली हैं वही आपको मिल रहा है, कुछ अलग से आपको नहीं करना होता है, ठीक है। Which of the following is a page related और रिलेटेड टू चॉकलेट, कौन सा था? अर्थ लोब था, ठीक है। अगला देखिए आप, give the synonym of the following word. Alarm का आपको जो है सिनोनिम बताना है यहाँ पर। अलार्म का सिनोनिम क्या होता है आपका, बताइए। अलार्म का होता है आपका संकट, सूचना, घंटी, चेतावनी, ये सब होता है, है ना। तो इसका क्या हो जाएगा आपका? अलार्म का होगा आपका, अलार्म का होगा आपका पैनिक। क्या होगा? पैनिक। पैनिक होता है आपका घबराना, इस तरीके का आकस्मिक भय जो होता है जिसे आप कहते हैं स्कार भी कह, स्केयर भी कह सकते हैं आप। क्या कह सकते हैं? Scare, S C A R E, scare भी कह कह सकते हैं, फ्राइटन कह सकते हैं, F R I G H T E N, frighten भी कह सकते हैं आप लोग, ठीक। अगला देखिए, give antonym the following word. यहाँ पर आपको कंप्लीट जो है, कंप्लीट का एंटोनिम बताना है। कंप्लीट का मतलब क्या होता है? संपूर्ण या पूर्ण जिसे आप कहते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा? सिंपल सा है, पार्शियल हो जाएगा। पार्शियल का क्या होता है आपका? अपूर्ण होता है, आंशिक होता है, है ना। तो आप अपूर्ण और आंशिक को क्या कह सकते हैं? आप कह सकते हैं इनकम्प्लीट भी कह सकते हैं, अन अनफिनिश्ड भी कह सकते हैं, इम्परफेक्ट भी कह सकते हैं, ठीक। Incomplete, I N C O M P L E T E, incomplete. और क्या कह सकते हैं? Unfinished, U N F I N I S H E D, unfinished कह सकते हैं। और क्या कह सकते हैं? Imperfect, I M P E R F E C T, imperfect भी कह सकते हैं। अगला देखिए आप लोग, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। प्रफुल्लित, उदास, शांत करना, क्या होगा? शांत करना। आगे बताइए क्या हो जाएगा आपका? जैसे प्रफुल्लित का उदास होता है, वैसे ही शांत करने का क्या होगा? भड़काना। यस, गुड, देखिए भड़काना आपको मिल गया, डी, ठीक है। आगे देखते हैं हम कौन सा क्वेश्चन है। आगे हमसे यहाँ है क्वेश्चंस, फटाफट से इनको भी सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, आपको जो है कुछ नहीं करना, मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पर मदर लिखा हुआ है, फिर यहाँ पर Q D G S N L, ठीक है। इतना भी गंदा नहीं दिख रहा है कि आप देख ना पाएँ, लिखा जाता है तो उसी कूट में हम इसको किस तरीके से लिखेंगे। तो मैंने आपको बताया है ना कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा दूर दूर लिख लेना है।
M O T H E R, ठीक है, प्यारी माता लिख लेना है। फिर आपका क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका क्यू, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, क्यू लिखा है, फिर डी लिखा है, क्यू के बाद डी, फिर जी लिखा है, फिर एस लिखा है, फिर एन लिखा है, फिर एल लिखा है। अब आप ध्यान दीजिए, ट्रांजिशन देखिए आप लोग, ठीक है, ध्यान से देखिए। आप उल्टा यहाँ पर आपको परफॉर्म करना होगा। उल्टा देखिए, जैसे आप एम से जाएंगे तो एल में क्या होगा, माइनस वन का ट्रांजिशन होगा, सिंपल सी बात है, है ना। ओ से जब आप किस में जाएंगे, एन से जाएंगे, ओ से एन में जाइए आप, तो कितने का ट्रांजिशन हो रहा, माइनस वन का हो रहा है ना, माइनस वन का। तो जब भी ऐसा वाला होता है ना तो आप इनको बगल में ही लिखा करिए। तो मैं आपको अब बगल में लिख के बता रही हूँ, मैंने पहले से इसलिए नहीं बताया था ताकि आप समझें इस चीज़ को कि कैसे होता है, ठीक है। मदर से आपको क्या लिखा है, Q D G S N L, इस तरीके से लिखा हुआ है। अब हम देखते हैं फटाफट से। देखिए एम का जी जो है आपका किस में ट्रांजिशन हो रहा है, एल में हो रहा है, एल में हो रहा है ना, एल में आपका माइनस वन होगा, ठीक है। ओ का किस में हो रहा है, ओ का ट्रांजिशन किस में होगा बताइए, ओ का होगा एन में होगा, किस में हो रहा है, माइनस वन हो रहा है। आप टी का देखिए, टी का एस में हो रहा है, एस टी यानी कि माइनस वन का ट्रांजिशन हो रहा है। एच का किस में हो रहा है, जी में हो रहा है, माइनस वन का ट्रांजिशन है। ई का डी में हो रहा है, माइनस वन का ट्रांजिशन है। यहाँ पर देखिए माइनस वन का आपको क्लू मिल गया कि माइनस वन का ट्रांजिशन आपका चल रहा है। सो यही आपको इसमें भी चला ले चला देना है, किसमें, S H E A T H में चला देना है। अब बताइए माइनस वन करिए, माइनस वन करेंगे तो लास्ट में आपका ये शब्द आना है, ध्यान दीजिएगा इस पर आप, ठीक। अब आप देखिए आपका जो पर, जो उत्तर है सब उत्तर आपके डिफरेंट है लास्ट में, यानी कि अगर आप एक खाली एक लेटर अगर आप फाइंड कर लिया तो वही आपका करेक्ट आंसर बन जाना है, आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है। आर से माइनस वन करिए तो सॉरी एस से माइनस वन करिए तो क्या हो जाएगा, आर एस, यानी कि माइनस वन करने पर आर बना। देखिए आर किस में आ रहा है, लास्ट में इसी में आ रहा है, बाकी किसी में नहीं आ रहा, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। यहाँ आपको कुछ करना ही नहीं पड़ा, कितना सिंपल सा है, पूरा करने की ज़रूरत नहीं होती, बस आपको थोड़ा सा माइंड यहाँ पर लगाना होता है। अगला क्वेश्चन आप देखिए, एम की पत्नी एन की पुत्रवधू है, ये पुत्रवधू लिखा हुआ है। पी ओ का पति है जो कि एम की बहन है, पी का एन से क्या संबंध है हम बता देंगे। रिश्तों में तो सबके हम क्या लगते हैं, नो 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 नो, गलत बात, रिश्तों में तो हम सबके हीरो लगते हैं। गुड, ये सही है अब, ठीक। अब देखिए एम की पत्नी एन की पुत्रवधू है, एम की पत्नी है ना, एम जो है एम की पत्नी, एम की पत्नी एन क्या है, एम की पत्नी एन है, नहीं ये गलत मैंने बोल दिया, एम की पत्नी एन की पुत्रवधू है, किसकी, एन की पुत्रवधू है।
पी ओ का पति है, तो यहाँ से देखिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर पी और ओ के बीच में मुझे थोड़ा सा संबंध लग रहा है कि भाई जो पी है ना वो ओ का पति है। किसका पति है? ओ का पति है पी, ठीक। जो कि एम की बहन है। कौन एम की बहन है भाई? ओ एम की बहन होगी ना, क्योंकि पी तो पति है तो भाई लड़का होगा, तो इनमें लड़की तो यही होगी जो कि एम की बहन है। एम की बहन है तो मैंने क्या कहा था, जब भी, भी सेम आपका रहे, जैसे भाई बहन है तो बगल में लिख लिया जाता है। बहन कौन है? एम की बहन है ओ। इतना आपको अभी समझ में आया, यही मुझे अभी तक समझ में आया है। अब यहाँ पर कह रहे हैं आपसे कि एम की पत्नी, एम की पत्नी एन की पुत्र वधू है। अब एम की पत्नी कौन होगी हमें भी नहीं पता, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं भाई कोई है, क्वेश्चन मार्क जो भी है, ठीक। तो कह रहे हैं एम की पत्नी एन की पुत्रवधू है। किसकी? एन की पुत्रवधू, एन की पुत्रवधू है, एन की क्या है? पुत्रवधू है, पुत्रवधू है, ठीक। अब क्वेश्चन क्या कह रहा था कि पी का एन से क्या संबंध है ये बताना है आपको। किसका? पी का एन से क्या संबंध होगा। आप देख लीजिए पी का एन से क्या संबंध होगा, तो आपको भी समझ में आ रहा होगा साफ साफ। अगर जो ये एम है, क्या कह रहे हैं, जो कि एम की बहन है, देखिए पी ओ का पति है, पी क्या है? पी ओ का पति है, जो कि एम की बहन है। किसकी बहन है? एम की बहन है कौन? ओ। और एम की पत्नी, एम की पत्नी ये है क्वेश्चन मार्क वाली, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा। एम की पत्नी कौन है? ये क्वेश्चन मार्क वाली है। तो एम की पत्नी आपकी क्वेश्चन मार्क वाली है, तो यानी कि ये तो मेल हुआ ना। तो बताइए आप लोग, ये जब इनका, इनकी पत्नी का जब ये जो है ये एन है, पुत्रवधू है, तो इनके पति का क्या होगा? वो भी अच्छी बात है, इनके पति का तो पुत्र ही होगा ना, ये पुत्रवधू है तो ये इनका पुत्र होगा। अब बताइए ओ कौन, ओ का जब ओ जो है इनकी बहन है, तो बहन है तो बहन का क्या होगा? बहन का बताइए क्या होगा यहाँ पर? पुत्र होगा। तो एन का पी से क्या संबंध होगा? वो भी अच्छी बात है, दामाद का संबंध होगा। किसका संबंध होगा? दामाद का संबंध होगा, है ना। तो दामाद आपका यहाँ पर ऑप्शन है सन इन लॉ मिल गया आपको, ठीक। अगला देखिए आप, इकतीस जनवरी 2007 को सप्ताह का कौन सा दिन था? तो आपको सिंपली निकाल लेना है इकतीस जनवरी, कब? इकतीस जनवरी 2007। लिख लीजिए आप इकतीस जनवरी 2007, आप आसानी से कर सकते हैं, मैंने आपको कोड बताया था उसी से कर लीजिए, ठीक। पहले ये चेक करिए कि ये लीप ईयर तो नहीं है, आपने कहा लीप ईयर नहीं है, तो मैंने जो कोड बताया है आपको वो याद करिए। मैंने आपको कोड कौन सा बताया था? मैंने आपको बताया था कि आपको एक कोड याद रखना है, एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ छियालीस, ये कोड बताया मैंने।
जनवरी का कोड एक है। इसी तरीके से आप आगे इन्हीं मंथ का देख लीजिएगा, अभी इतना ज़रूरी नहीं है। फिर मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, सबसे पहले डेट, फिर हम मंथ लिखते हैं, फिर हम ईयर लिखते हैं, फिर हम लीप ईयर लिखते हैं, फिर हम सेंचुरी लिखते हैं, डिवाइडेड बाई सेवन लिखते हैं। ठीक है, अभी आप सबको ये पता चल गया होगा कि ऐसे क्या निकालते हैं। तो डेट कितनी है, आपने कहा इकतीस है। मंथ कौन सा है, जनवरी। जनवरी का कोड आप एक लिख लीजिए, प्लस ईयर कितने हैं, मैंने कहा था लास्ट के दो अंक हमारे ईयर को रिप्रेजेंट करते हैं। लीप ईयर कैसे निकालते हैं, लास्ट के दो अंकों में चार से भाग दीजिए, चार एकम चार, एक बार जा रहे यानी कि एक लीप ईयर। सेंचुरी के लिए मैंने कहा था कि इसमें से ईयर घटा हटा दीजिए आप, तो दो हज़ार बचा, दो हज़ार में चार सौ से डिवाइड करिए तो शेषफल जीरो आएगा। जीरो अगर होता है तो कोड छः होगा, है ना। सौ अगर होता है तो कोड चार, दो सौ शेषफल आता है तो आपका कोड दो, तीन सौ शेषफल आता है तो जीरो, ठीक, और जीरो शेषफल आता है तो कोड छः होगा। ये आपको चार मैंने याद करवाए थे शेषफल के केस में। डिवाइडेड बाई सेवन कर देते हैं, जोड़िए इन सबको, ठीक। इकतीस और एक बत्तीस, बत्तीस और सात कितना होता है, थर्टी नाइन हो जाएगा। थर्टी नाइन और एक फोर्टी हो जाएगा। फोर्टी और छः कितना होता है, फोर्टी सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर forty six divided by seven, सात छंग बयालीस, कितना शेषफल बचा, रिमाइंडर आपको देखना है शेषफल कितना बचा है, मैंने बात बताया था शेषफल आपको देखना होता है। सात छंग बयालीस यानी कि चार शेषफल बचता है। मैंने आपको यहाँ पर एक बताया था, एक मैंने आपको ऐसे सर्कल बनवाया था, फिर मैंने बताया था कि एक अगर आता है आपका शेषफल तो संडे, दो अगर शेषफल आता है तो मंडे, तीन अगर शेषफल आता है तो ट्यूसडे, चार अगर शेषफल आता है तो वेडनेसडे, पाँच अगर शेषफल आता है तो थर्सडे, और अगर छः आता है तो फ्राइडे, और सात और जीरो आता है तो आपका सैटरडे होगा। तो आपका चार कोड किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, मैंने बताया था वेडनेसडे क्यों, यानी कि बुधवार को। ऑप्शन मैच करिए, हो रहा है कहीं? हाँ हो रहा है, सी ऑप्शन आपका मैच होता है। आगे आपको समझ में, चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह समान है और एक असमान है। उस असमान शब्द का आप चयन करिए। तो आप यहाँ पर बताइए कि कौन सा इसमें आपको असमान लग रहा है। यहाँ पर देखिए आप, त्वचा विज्ञान, वृक्क विज्ञान, हृदय विज्ञान कहीं ना कहीं से ये मानव से संबंधित हैं, जबकि कवक विज्ञान देखिए आप लोग, कवक आपका क्या है, कवक विज्ञान का संबंध कुकुरमुत्ता, राइजोपस, इन सब से होता है, तो ये आपका डिफरेंट है बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपसे ये कहना है कि जुलाई 2022 में किस स्वदेशी विमान वाहक पोत के समुद्री परीक्षण का चौथा संस्करण सफलतापूर्वक पूरा हुआ है? तो 10 जुलाई 2022 को, को स्वदेशी विमान वाहक जो आपका पोत है विक्रांत के समुद्री परीक्षण का चौथा संस्करण जो है आपका सफलतापूर्वक आपका क्या हुआ है, ये आपका पूरा हुआ है। किसका? आपका विक्रांत का, है ना, विक्रांत का, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं जो कि आपसे है कि जुलाई 2022 में प्रथम भारत पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो आपका जुलाई 2022 में प्रथम भारत पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया। कहाँ पर? न्यू दिल्ली में।
आपको एक चीज़ बोलना चाहती हूँ कि आपको जो है पूरे ईयर का एक करंट अफेयर्स का एक वीडियो दिया गया है, आप वो वीडियो फटाफट से कंप्लीट कर लीजिए। उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको परीक्षा में मिलने ही मिलने हैं। तो जो ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको नहीं पता है वो आप वहाँ से देख सकते हैं प्लेलिस्ट से, ठीक है। नेक्स्ट है अग्रदूत समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित होता है? तो अग्रदूत समाचार पत्र की शुरुआत असमिया भाषा में एक द्विसाप्ताहिक के रूप में हुई थी। इस समाचार पत्र की स्थापना जो है असम के वरिष्ठ पत्रकार कनक सेन डेका ने की थी। किसने? कनक सेन डेका, कनक सेन डेका ने की थी, याद रखिएगा, ठीक। और अब आपको पता चल गया होगा कि आपका जो है उन्नीस पचपन में आपका दैनिक अग्रदूत का एक नियमित समाचार पत्र के रूप में इसका प्रकाशन हुआ है। तो आपकी कौन सी भाषा हो जाएगी? असमिया हो जाएगी, है ना, असमिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। जुलाई 2022 में रक्षा मंत्रालय ने निजी क्षेत्र में तीन बैंकों को विदेशी खरीद में वित्तीय सेवाएं प्रदान करने की मंजूरी प्रदान की है। विकल्प में कौन बैंक इन तीन बैंकों में शामिल नहीं है? तो आप याद रखिएगा कि जुलाई 2022 में रक्षा मंत्रालय ने निजी क्षेत्र में तीन बैंक, HDFC bank, कौन सा bank? HDFC bank limited, आपका ICICI bank आपका जो है ये, और एक्सिस बैंक, किसको? एक्सिस बैंक। इन तीन बैंक को जो है ध्यान से सुनिएगा, इन तीन बैंकों जो है, इन तीन बैंकों को विदेश खरीद में वित्तीय सेवाएं प्रदान करने की मंजूरी दी है, ठीक। इस मंजूरी के तहत तीनों बैंकों को मंत्रालय द्वारा दी जाने वाली आपकी जो खरीद है इनके प्रबंधन से संबंधित आपका ऋण पत्र जारी करने और प्रत्यक्ष बैंक हस्तांतरण करने का अधिकार दिया गया है। कोटक महिंद्रा को नहीं दिया गया, आपको यही बताना था। जुलाई 2022 में कौन महाराष्ट्र विधानसभा के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? तो 3 जुलाई 2022 को भाजपा के आपके जो हैं कौन? राहुल नार्वेकर, कौन? राहुल नार्वेकर जो हैं आपके एक सौ चौंसठ मत प्राप्त कर महाराष्ट्र विधानसभा के जो हैं आपके नए अध्यक्ष। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि जून 2022 में जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो याद रखिएगा कि जून 2022 में जो आपका ये जारी किया गया वैश्विक शांति सूचकांक, इसमें भारत 135 स्थान पर है। और ये जो आपका सूचकांक है ये आपका Institute for Economics and Peace के द्वारा आपका जारी किया जाता है। किसके द्वारा? Institute of Economics and Peace के द्वारा आपका जारी किया जाता है। इसमें आपके जो शीर्ष तीन कंट्री रही हैं वो आप याद रखिएगा। शीर्ष पर तीन जो कंट्री रही वो रही आपकी आइलैंड, आइलैंड सेकंड आप याद रखिएगा न्यूजीलैंड, सेकंड न्यूजीलैंड है, आइलैंड न्यूजीलैंड, एंड थर्ड आप याद रखिएगा आयरलैंड, ठीक है, आयरलैंड, ठीक। सबसे अंतिम जो आपका स्थान रहा है इसमें तो वो आपका अफगानिस्तान का रहा है, ठीक है। अगला आप देखिए, अगला आपसे है राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? तो राष्ट्रीय अनुसंधान, जो राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान है नई दिल्ली में स्थापित किया गया है।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2022 में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आपका जो ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2022 है, इसका आयोजन दुबई संयुक्त अरब अमीरात में किया गया। कहाँ? दुबई संयुक्त अरब अमीरात यूएई में किया गया है। और इस सम्मेलन का जो थीम था वो था आपका shaping future governments. Shaping S H A P I N G shaping, shaping यानी कि भविष्य की सरकार को आकार देना। Shaping future F U T U R E future government G O V E R M E N T S governments, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2022 में किस राज्य में सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की गई? तो जून 2022 में केरल राज्य में सुरक्षा मित्र परियोजना आपकी शुरू की गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए। अगला क्वेश्चन आपसे ये है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया द्वारा घोषित स्वदेशी टीबी संक्रमण त्वचा परीक्षण का क्या नाम है? तो मई 2022 में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जो हमारे मनसुख मंडाविया जी थे, इनके द्वारा जो घोषित स्वदेशी टीबी संक्रमण त्वचा परीक्षण का नाम जो है वो है टीबी। क्या है? सी टीबी, है ना, सी टीबी, सी टीबी याद रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट होगा? बी ऑप्शन करेक्ट होगा। म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो म्यांमार की जो मुद्रा है वो आपका क्यात है, म्यांमार क्यात है। क्या है? म्यांमार क्यात, याद रखिएगा। म्यांमार की मुद्रा बहुत महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। अगला आपसे क्वेश्चन ये है, घुंघरा, घुमरा, ठीक है, घुमरा डैश का लोक नृत्य है। तो जो घुमरा है ये उड़ीसा का लोक नृत्य है। कहाँ का? उड़ीसा का। ठीक है, कलिम्पोंग हिल स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो कलिम्पोंग हिल स्टेशन आपका पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। भारत में कितने राज्य हैं वर्तमान में? तो वर्तमान में भारत में अगर देखा जाए तो आपके 28 राज्य हैं और आपकी 8 जो हैं यूटी हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, याद रखिएगा। सो 28 आपका करेक्ट आंसर होगा। और भारत का सबसे नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश दादरा एवं नगर हवेली और दमन और दीव है, याद रखना है आपको। ठीक है, अगला आपसे क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ स्थित है? तो भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक न्यू दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। फरवरी 2019 नाइनटीन को इस स्मारक को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राष्ट्र को समर्पित किया था। सार्क का सचिवालय कहाँ स्थित है? तो सार्क का जो स्थापना है वो आपकी एट्थ दिसंबर, कब? 8 दिसंबर 1985 को हुई थी। और इनका जो हेडक्वार्टर है वो काठमांडू नेपाल में है। कहाँ पर है? काठमांडू नेपाल में है। और जो आपके जो है SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation, इनका जो सदस्य संख्या है वो 8 है। बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल और पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान। आपको ये कई बार बताया गया है तो याद होगा आपको। जुलाई 2022 में फेमिना मिस इंडिया 2022 का खिताब किसने जीता है? तो जुलाई 2022 में फेमिना मिस इंडिया 2022 का जो खिताब जीता है आपका सिनी सेठी ने जीता है। किसने? सिनी सेठी ने जीता है, याद रखिएगा आप लोग। और अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ ट्रॉपिक्स प्रतिवर्ष ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? ट्वेंटी नाइन जून को। ठीक, अगला यहाँ पर हमसे क्वेश्चन ये है, आ, पुस्तक आपसे ये दी गई है, पुस्तक not just a night watchman my innings in the BCCI किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये मैंने आपको बताया हुआ है, ये जो पुस्तक है विनोद रॉय के द्वारा लिखी गई। किसके द्वारा? विनोद रॉय के द्वारा। जून 2022 में कौन टेनिस खिलाड़ी सभी चारों ग्रैंड स्लैम में 80 या उससे अधिक मैच जीतने वाला पहला पुरुष खिलाड़ी बन गया है? तो ये भी आपको बताया गया है कि कौन बन गया है ये। तो जून 2022 में सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच जो हैं आपके, कौन? नोवाक जोकोविच कहाँ के हैं? सर्बिया के हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये महत्वपूर्ण है, कहाँ के हैं? सर्बिया के प्लेयर हैं। और ये जो है आपके चारों ग्रैंड स्लैम में 80 या उससे अधिक मैच जो है जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। और इनको सबसे सफल खिलाड़ी जो है विंबलडन का माना जाता है, याद रखिएगा। सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये यहाँ पर आपको गद्यांश दिया गया है, निर्देश हैं आपके, प्रश्न संख्या 71 टू 75 आपको आंसर करना है। दिए गए गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प छांटिए। आदिम आर्य घुमक्कड़ ही थे, यहाँ से वहाँ वे घूमते ही रहते थे, घूमते भटकते ही वे भारत पहुँचे थे। यदि घुमक्कड़ी का बाना उन्होंने ना धारण किया होता, यदि वे एक स्थान पर ही रहते तो आज भारत में उनके वंशज ना होते। भगवान बुद्ध घुमक्कड़ थे, भगवान महावीर घुमक्कड़ थे। वर्षा ऋतु के कुछ महीनों को छोड़कर एक स्थान में रहना बुद्ध के बस में नहीं था। 35 वर्ष की आयु में उन्होंने विद्वत्व प्राप्त किया। 35 वर्ष से अस्सी, अस्सी वर्ष की आयु तक जब तक उनकी मृत्यु हुई, 45 वर्ष तक वे निरंतर घूमते ही रहे। अपने आप को समाज सेवा और धर्म प्रचार में लगाए रहे। अपने शिष्यों से उन्होंने कहा, चरत भिक्षवे चारिक, हे भिक्षुओं घुमक्कड़ी करो। यद्यपि बुद्ध, बुद्ध कभी भारत के बाहर नहीं गए, किंतु उनके शिष्यों ने उनके विचारों को सिर आंखों पर लिया। पूर्व में जापान, उत्तर में मंगोलिया, पश्चिम में मकदूनिया, दक्षिण में बाली द्वीप तक धावा मारा। श्रवण महावीर ने स्वच्छंद विचरण के लिए अपने वस्त्रों को त्याग दिया, दिशाओं को ही अपना अंबर बनाया, वैशाली में जन्म लिया और पावा पावा में शरीर त्याग किया। जीवन पर्यंत घूमते रहे। मानव के कल्याण के लिए, मानवों के राह प्रदर्शन के लिए शंकराचार्य बारह वर्ष की अवस्था में संन्यास लेकर कभी केरल, कभी मिथिला, कभी कश्मीर तो कभी बद्रिकाश्रम घूमते रहे। कन्याकुमारी से लेकर हिमालय तक समस्त भारत का को अपना कर्म क्षेत्र समझा। सांस्कृतिक एकता के लिए, समन्वय के लिए, श्रुति धर्म की रक्षा के लिए शंकराचार्य के प्रयत्नों से ही वैदिक धर्म का उत्थान हो सका।
अब हमें यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं। घुमक्कड़ जो शब्द है इसमें आपका कौन सा प्रत्यय है? तो घुमक्कड़ शब्द में प्रत्यय आपको बताना है। तो घुमक्कड़ शब्द में आपका प्रत्यय जो है वो अक्कड़ है, ठीक है। प्रत्यय आपका बाद में लगता है, उपसर्ग आपका पहले लगता है, ठीक है, याद रखिएगा अक्कड़। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म जो है गद्यांश में जो वर्णित किया गया उनका जन्म वैशाली में हुआ था। स्वच्छंद शब्द में कौन सी संधि होगी? स्वच्छंद में आपकी, तो स्वच्छंद में आप इस तरीके से आप स्वच्छंद को तोड़ेंगे, स्वच्छंद, ठीक। तो इसमें कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है, है ना। आपने संधियाँ पढ़ी हैं तो आपको अब पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए कि महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तो उनकी अवस्था कितनी थी? तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इन्होंने बताया था थर्टी फाइव ईयर्स थी, है ना, थर्टी फाइव ईयर्स। तो यहाँ पर थर्टी फाइव हो जाएगा। आगे देखिए आप क्वेश्चन, आगे आपसे ये क्वेश्चन है कि श्रुति धर्म का क्या अर्थ है? तो श्रुति धर्म का अर्थ बताइए। तो श्रुति जो है वेद को कहा जाता है। किसको? वेद को कहा जाता है, अर्थात जो श्रुति है इसका संबंध वैदिक धर्म से है, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमें निर्देश दिए गए हैं, निर्देश हैं आपके प्रश्न संख्या सेवेंटी सिक्स टू एट्टी। नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। हमसे कहा गया है मानव इतिहास में हजारों साल तक शून्य का कहीं अता पता नहीं था। शून्य की अवधारणा आ भी गई तब भी काफ़ी समय तक मानव ने इसे संख्या ही समझा, संख्या नहीं समझा। यह बात तो तय है कि शून्य प्रकृति प्रदत्त नहीं है। हमने शून्य का आविष्कार अपनी सुविधा के लिए किया है। मनुष्यों ने शून्य की अवधारणा को न केवल समझा बल्कि उसकी सहायता से कई स्वचालित उपकरणों का आविष्कार भी कर लिया। शून्य एक ही समय में एक अमूर्त विचार और एक वास्तविकता है, और यह सीखना सबसे मुश्किल है कि शून्य एक से छोटा है। आगे देखिए, सबसे पहले भारत ने कुछ भी नहीं को दर्शाने के लिए शून्य को एक स्वतंत्र संख्या के रूप में मान्यता दी। अगर हम शून्य को एक, दो और तीन जैसी संख्याओं की तरह मूर्त चीज़ों से संबद्ध कर पाते तो शायद शून्य को समझना बहुत आसान होता, है ना। अब हमसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं, शून्य के बारे में कौन सा वाक्य सही है बताइए। शून्य के बारे में वाक्य कौन सा सही है? गद्यांश में स्पष्ट है कि शून्य मानव जनित आविष्कार है, यह प्रकृति प्रदत्त नहीं है। इसकी अवधारणा क्या है? अमूर्त है। कैसी है? अमूर्त है। आपको अपने दिमाग से कुछ नहीं यहाँ पर सोचना है, जो आपको पढ़ने पे मिला है बस आपको वही टिक करना है। तो शून्य क्या है? मानव जनित एक आविष्कार है, है ना। अगला देखिए आप, अगला क्वेश्चन आपसे, संख्याओं के संदर्भ में कौन सी अवधारणा समझनी सबसे कठिन है? कौन सी अवधारणा सबसे समझनी कठिन थी? अकॉर्डिंग, इनके अकॉर्डिंग क्या था? शून्य एक से छोटा है, ये समझना बहुत ही कठिन था, है ना। विश्व में किसके पहले पहल शून्य की संख्या के रूप में मान्यता दी? तो आप याद रखिएगा, भारत विश्व में सबसे पहले जो है आप किसने शून्य को जो है आपकी मान्यता दी थी? तो वो आपके प्यारे भारत ने दी थी, है ना।
अगला हम देखते हैं, अगला आपसे क्वेश्चन क्या कहा गया है। क्वेश्चन है कि शून्य एक ही समय में एक अमूर्त विचार और एक वास्तविकता है का आशय क्या है। तो इसका आशय क्या है आपका, यह दिखाई नहीं देता परंतु ये इसका अस्तित्व है, दिखाई तो नहीं देता बट इसका अस्तित्व तो आपका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 80 आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है शून्य की अवधारणा आने पर भी मनुष्य ने इसे बहुत समय तक संख्या क्यों नहीं समझा होगा। क्यों नहीं समझा होगा? क्योंकि मूर्त चीज़ों से शून्य को संबद्ध नहीं हो, हो पाना था, इस वजह से आपका शून्य की अवधारणा को समझना थोड़ा सा टफ है, टफ था उस टाइम, ठीक। अगला आप देख लीजिए यहाँ पर, अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन मैथमेटिक्स के हैं, रेखा आलेख का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। रेखा आलेख 2010 से 2015 तक दो ऑटोमोबाइल कंपनियां ए और बी द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या हजारों में निरूपित करता है। एक्स अक्ष वर्षों में तथा वाई अक्ष हजारों में वाहनों की संख्या को निरूपित करता है। आइए हम देखते हैं हमसे जो क्वेश्चन दिया गया है वो क्या है। तो कुछ इस तरीके से देखिए आपको यहाँ पर ये दिया गया है, आप एक बार देख लीजिए इसको। और यहाँ पर देखिए आप एक बार ये देख लीजिए कि जो आपको इस तरीके से दिया गया है फिल वाला वो आपका बी है, ये क्या है, बी है, और जो डॉट वाला है वो आपका ए है, है ना। सबसे पहले तो आपको यही ध्यान देना है, बस आपको वैल्यू ठीक से रीड करना है, बाकी आपका काम हो जाएगा। आप वैल्यू ठीक से रीड करिए खाली, ठीक है। आइए पर आप अपना पहला जो क्वेश्चन है इसका ग्राफ का वो पहला क्वेश्चन देख लीजिए। कुछ इस तरीके से क्वेश्चन दिया है, 2011 से 2014 के दौरान बी द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या में 2009 में कंपनी ई द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या की तुलना में 24% की वृद्धि हुई थी। तो कंपनी ई ने वर्ष 2009 में कितने वाहनों का निर्माण किया है ना। तो आप जो है क्या करें, पहले जो शुरुआत की लाइन दी गई है कि वर्ष 2011 से 14 के दौरान बी द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या, ठीक, तो इतना आप सॉल्व कर लें पहले, बाद का हम बाद में देखेंगे, पहले हम इतना तो सॉल्व कर लें, है ना। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर देखिए किसके द्वारा बोल रहे हैं, आपका बी द्वारा। बी कौन सा है आपका, डार्क वाला है। डार्क वाले में आपसे बोला जा रहा है कि 2011 से 14 में, 2011 से 14 के दौरान, है ना, 2011 से 2014 के दौरान इसकी वैल्यू आपको रीड करनी है। ये वाली पेंसिल आपको ले जाना ज़रूरी है, क्योंकि पेंसिल जब आप ले जाएंगे तो वैल्यू सही रीड करेंगे आप लोग। और थोड़ा सा पेंसिल को लाइट चलाइएगा, नहीं तो फिर आपका ग्राफ ख़राब हो जाएगा एग्ज़ाम में। इरेजर ज़रूर लेके जाइएगा, लाइट पेंसिल चलाइएगा और वैल्यू सही से रीड करिएगा। आता तो है आपको, ये बिल्कुल तय है आपका, सब आता है आपको, लेकिन वहाँ पर गलत होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट रहते हैं, क्योंकि एंग्जाइटी इतनी ज़्यादा बन जाती है उस टाइम, तो वैल्यू गलत रीड हो जाती है हमसे। इस तरीके की गलती से बचने के लिए पेंसिल ले जाइएगा। इन सभी को जोड़ लीजिए, औसत निकाल लीजिए। टू सेवेंटी प्लस कितना होगा, two fifty plus two eighty nine plus कितना होगा, तीन सौ दस, डिवाइडेड बाई कितनी एंटिटी है, एक दो तीन चार। मैंने आपको कई बार समझाया एंटिटी देखनी है नीचे कितना है। जैसे मैं आपको जब आयत चित्र पढ़ाती हूँ तो वहाँ पर मैंने आपको बताया कुछ इस तरीके से जब ग्राफ रहता है तो यहाँ पर 2010 रहता है, यहाँ पर 2011 रहता है और यहाँ पर 2012 रहता है। तो आप ऊपर से मत गिनिएगा एक दो तीन चार पाँच छः, अब औसत के लिए छः से डिवाइड कर दिया, नहीं, बहुत गलत बात है ये, आपने औसत के लिए छः से डिवाइड किया। यहाँ पर देखना है कितनी एंटिटी है, एक दो तीन, तो तीन से डिवाइड करना है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना है, ठीक है। हालांकि यहाँ लाइन ग्राफ है, लेकिन फिर भी मैं, मुझे याद आया तो मैं सोची बता दूँ, गलती ये सब नहीं करना है आपको, ठीक। अब इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए अपना, तो कैलकुलेट करेंगे तो एक हज़ार एक सौ उन्नीस आएगा, डिवाइडेड बाई फोर होगा, ठीक है। अब इसको करिए solve, two seventy nine point seven five होगा। अब आप क्वेश्चन को देखिए ज़रा अपने, आपको क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया गया है। कह रहे हैं कि 2011 से 14 के दौरान बी द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या आपने निकाल ली, औसत कितना आया है, 279.75 आया है। 2009 में कंपनी ए द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या 24% वृद्धि हुई, तो ए द्वारा 2009 में वाहनों की संख्या का निर्माण हुआ है। देखिए आपको 2009 यहाँ पर कहीं पे भी नहीं दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा ना, तो आप 2009 का मानेंगे, सिंपल सी बात है, चूंकि 2009 का पूछा गया है ए द्वारा, ए में, है ना। तो आप क्या करेंगे, ए ने जो 2009 में वाहन जो निर्मित किए हैं, आपने माना 100 यूनिट करे हैं, 24% की वृद्धि हुई, तो 24% की वृद्धि का क्या मतलब हुआ, आप सब समझ गए होंगे कि 24% की वृद्धि का मतलब है पहले हम 24% निकाल लें, तब हम 24% की वृद्धि निकालेंगे। 100 था, 24% की वृद्धि हुई तो 24 आया तो 124 हो गया, है ना, 124 यूनिट हो गया। अब भैया ये 124 यूनिट जो हैं आपके किसके बराबर दिए हैं, 2011 और 2014 के दौरान बी द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या के बराबर है। कितना आया था, 279.75 आया था। यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे आप लोग, 279.75 डिवाइडेड बाई 124, क्योंकि आपने जो वाहनों की संख्या मानी वो 100 यूनिट मानी है और आपसे यही पूछा गया है ए ने 2009 में कितने वाहनों का निर्माण किया, आपने कहा 100 यूनिट, तो 100 यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए यहाँ से। 100 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, 279.75 डिवाइडेड बाई 124 मल्टीप्लाई बाई 100 हो जाएगा। जो आपका आंसर आएगा वो आप टिक कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी सिंपल ही है। वर्ष 2010, 12, 14, 15 के लिए ए और बी कंपनियों के वाहनों की औसत संख्या के बीच अंतर क्या है। देख लेते हैं भैया कितना अंतर है, बस आपको वैल्यू ठीक से रीड करनी है, ठीक है। कौन कौन से वर्ष में, पहले वर्ष को देख लीजिए, 2010 में, फिर 2012 में, फिर कब 2014 में, फिर कब 2015 में, है ना। तो इतना आपने देख लिया, ए द्वारा और बी द्वारा आपको औसत निकालना है। तो ए ने कितने वाहन निर्माण किए, ए ने 260 किए, फिर बी ने कितने, ए ने कितने किए 2012 में, ये किए, फिर इतने किए, फिर इतने किए, ठीक। तो पहले आप ए का औसत निकाल लीजिए, 260 प्लस आपका 224 प्लस आपका 266 प्लस आपका 348 डिवाइडेड बाई कितनी, 4, है ना। अब आप बी का निकाल लीजिए यहीं पर, बी ने कितने बनाए, बी ने आपका ये बनाया है, है ना। तो आप जोड़िए 307 प्लस आपका कितना लिखा है, 250 लिखा हुआ है, प्लस आपका 310 है, प्लस आपका 416 है, डिवाइडेड बाई कितना होगा, 4 होगा। बस आपको क्या करना है, इसे सॉल्व कर लेना है ठीक से, ध्यान से सॉल्व करिएगा, ठीक है। अब आप इनका औसत देखिए कितना आएगा, तो यहाँ पर एक हज़ार दो सौ तिरासी डिवाइडेड बाई फोर, आप इसको सॉल्व करिए, चार तिया बारह, है ना, चार दूनी आठ, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। इसको सॉल्व करिए आप लोग यहाँ पर, इसको सॉल्व करेंगे तो एक हज़ार अंठानवे आएगा और यहाँ पर डिवाइडेड बाई फोर होगा, चार दूनी आठ, यहाँ पर दो बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दशमलव कितना हो जाएगा यहाँ पर फाइव ज़ीरो हो जाएगा, ठीक। अब आप यहाँ पर क्वेश्चन पर चलिए, अपने क्वेश्चन में क्या कह रहे थे आपसे कि ए द्वारा इन वर्षों में जो आपका औसत है वो और वी द्वारा जो औसत है वो, तो आपने निकाला कि ए द्वारा जो औसत था वो आपका कितना आया था, वी द्वारा कितना आया था, दोनों को आप घटा लीजिएगा, आंसर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, 2010 से 2015 के दौरान कंपनी ए द्वारा निर्मित वाहनों का औसत मूल्य वी द्वारा निर्मित वाहनों के औसत मूल्य का कितना प्रतिशत है, तो हम ये भी देख लेते हैं। दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार दस से 2015 के दौरान कंपनी ई द्वारा निर्मित वाहनों का मूल्य है ना, और वी द्वारा निर्मित वाहनों का औसत मूल्य का जो आपका है प्रतिशत है वो कितना है। आइए आप डायग्राम पर चलिए, अपने देख लीजिए। तो कंपनी ए द्वारा आपके निर्मित कितने हैं, तो ए का कौन सा है, लाइट वाला, यानी कि ये सब जोड़ने पड़ेंगे आप, क्योंकि 2010 से 2015 की बात कर रहे हैं, सभी को जोड़ना पड़ेगा, है ना। डिवाइडेड बाई कितना करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः से डिवाइड कर देंगे तो 260 प्लस आपका 218। हालांकि अभी आपने जोड़ा था, जो बच गया था आप उसको जोड़ के कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अब मुझे याद नहीं है वैल्यू कितनी है, इतना कोई नहीं याद रख पाएगा। 348 डिवाइडेड बाई कितना करेंगे आप, 6 करेंगे, है ना। इसको सॉल्व कर लीजिए आप लोग। जब इसको सॉल्व करेंगे आप लोग तो आपका क्या हो जाएगा, 1495 डिवाइडेड बाई 6। इसको सॉल्व करिए यहाँ से आप लोग, तो सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, 6 से बस आपको डिवाइड करना है। वैसे अगर आप डिवाइड ना करना चाहें तो भी आपका काम बन जाएगा, क्योंकि आपसे क्वेश्चन में क्या कहा गया है, 2010 से 2015 में आपका जो है कंपनी ए द्वारा निर्मित वाहनों का औसत बी द्वारा निर्मित वाहनों के औसत का कितना प्रतिशत है, यानी कि जब आपका औसत निकलेगा तो बी में भी नीचे 6 रहेगा और आपका ए में भी 6 है, है ना। तो आपको क्या करना होगा, 6 से 6 काट देना है, तो आपको ज़रूरत ही नहीं है इसको सॉल्व करने की ज़बरदस्ती, है ना। अब आप किसका देख लीजिए, बी का देख लीजिए एक बार। बी का देखिए तो यहाँ से यहाँ तक जितनी वैल्यू है इन सबको जोड़ दीजिए, डिवाइडेड बाई 6 कर दीजिए, तो क्या होगा यहाँ पर 307 प्लस 270 प्लस कितना हो जाएगा आपका 250 होगा, प्लस आपका 289 हो जाएगा, प्लस आपका 310 हो जाएगा और प्लस आपका 416 हो जाएगा। 6 एंटिटी है, सो आप 6 से डिवाइड कर लीजिए। यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका 1842 हो जाएगा डिवाइडेड बाई 6।
अब आप क्या करिए, यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन था वो देखिए आप ज़रा सा, आपने देख लिया ना, 2010 से 2015 के दौरान ए द्वारा निर्मित वाहनों का औसत मूल्य। तो आपने अभी निकाला था कि ए द्वारा निर्मित वाहनों का औसत कितना है, तो ए द्वारा निर्मित जो वाहनों का औसत आया था वो एक हज़ार चार सौ पंचानवे बटे छः, और बी द्वारा निर्मित वाहनों का औसत कितना आया था, तो ये आपने निकाला था एक हज़ार आठ सौ बयालीस बटे छः। पूछ रहे हैं कि औसत का कितना प्रतिशत है, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, चौदह सौ पंचानवे बटे छः बटे अठारह सौ बयालीस बटे छः, चूँकि प्रतिशत निकालना है सौ से आप गुणा कर देंगे। आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा और जो आपका आंसर बनेगा वो आप यहाँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है आपसे 2011 से 2012 तक कंपनी ए द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या और 2014 से 15 तक कंपनी बी द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या का अनुपात है। तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है अब आपके लिए। आप बस क्या करिए, ग्राफ से वैल्यू रीड करिए और देखिए ए द्वारा 2011 से 2012 में औसत जो है कितने आपके वाहन बनाए गए, फिर 14 से 15 में बी द्वारा देख लीजिए और आप जो है अनुपात निकाल लीजिए। आप अपने इस ग्राफ को देखिए थोड़ा सा, ठीक। पहले मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ कि ए आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ए डॉट वाला है और बी आपका जो है फिल वाला है, ठीक। तो कह रहे थे 2011 से 2012, तो आप 2011 को देख लीजिए और 2012 को देख लीजिए, और ए द्वारा, तो ए द्वारा आपका ये वाले आपके वाहन हैं, तो इनका औसत निकालना है आपको, तो क्या करेंगे, two one eight plus two two four divided by two, क्योंकि दो एंटिटी हैं तो दो से आप डिवाइड कर देंगे, जोड़ लीजिए आप, तो कितना होगा चार सौ, यहाँ पर क्या होगा चार सौ बयालीस हो जाएगा बटे दो हो जाएगा, कितना होगा दो सौ इक्कीस आ जाएगा। अब क्या कह रहे थे आगे, आगे कह रहे थे 2014 से 15 तक बी द्वारा निर्मित, 2014 से 2015 तक बी द्वारा, बी ने ये वाला निर्मित किया, देखिए फिल वाली वैल्यू बी की है, तो कितना होगा 310 प्लस 416 डिवाइडेड बाई टू, इनको जोड़ लीजिए कितना होगा 626 हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, तीन सौ तेरह आपका यहाँ पर आ गया है ना। अब आप यहाँ पर देखिए, आपसे जो क्वेश्चन कह रहे थे, क्वेश्चन को आप ज़रा देख लीजिए अपना, ये क्वेश्चन क्या कह रहा था, क्वेश्चन आपसे ये था 2011 से 2012 तक ए द्वारा निर्मित वाहनों की औसत संख्या कितनी निकाली आपने, 221 निकाली, और इसमें बी द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या 313 निकाली। अनुपात आप निकाल लीजिए 221 अनुपात 313 है ना, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन आपसे है, वर्ष 2015 कंपनी ए द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या उसी वर्ष कंपनी बी द्वारा निर्मित वाहनों की संख्या का कितना प्रतिशत कम है। अब यहाँ पर कम है तब आपको घटाने वाला कॉन्सेप्ट लाना है, ठीक है। आइए आप क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ पर आपका डायग्राम है, आप डायग्राम को ध्यान से देखिए। अब डायग्राम क्या कह रहा था आपका, कह रहे हैं कि ए द्वारा 2015 में निर्मित वाहन, तो ए द्वारा 2015 में, 2015 में ए ने कितने वाहन निर्मित किए, 348।
2015 में बी द्वारा निर्मित वाहन कितने हैं? 416 हैं। अब आप थोड़ा सा कहाँ चले, आपका जो क्वेश्चन था उस पर चले, ठीक है। मैं आपको बार बार क्यों ले जाती हूँ क्वेश्चन पर, क्योंकि जब आप वहाँ वैल्यू रखेंगे तो आपके क्वेश्चन के गलत होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। तो 2015 में कंपनी ए द्वारा जो वाहन है उनकी संख्या कितनी है, तो उनकी जो संख्या आपने निकाली है वो आपने 348 निकाली है, है ना। बी द्वारा आपने कितने निकाली है, तो बी द्वारा आपने 416 निकाली है। आपसे पूछ रहा है कितना कम है, तो देख लीजिए कितना कम है, तो आप कहेंगे 68 कम है, पर किस पर कमी है, तो आप कहेंगे 416 पर कम है। वेरी गुड, आपको परसेंट निकालना है, 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आंसर आएगा आप टिक कर लेना। अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए, ये भी बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है आपसे। तीन कंपनियां ए बी सी की वर्ष 1993 से 1999 के लिए दी गई बिक्रियां जो है चित्र में दर्शाई गई हैं, यहाँ पर आप ज़रा सा देख लीजिए, ठीक है। अब 86 से 90 तक के क्वेश्चन का आपको आंसर करना है। और यहाँ ये देख लीजिए आपको जो आपका इस तरीके से ये कंपनी ये है, थोड़ा सा बड़ा वाला बी है और थोड़ा सा आपका जो ये ट्रायंगल वाला है वो कंपनी सी है। अब आप क्वेश्चन को देखिए, ठीक, क्वेश्चन इधर साइड होंगे, ये हैं आपके क्वेश्चन 86। क्वेश्चन कह रहा है 1993 में तीन कंपनियों की औसत बिक्री और 1998 में औसत बिक्री के बीच अंतर क्या था। तो हम पहले क्या करते हैं, जो क्वेश्चन कह रहे हैं उन्नीस सौ तिरानवे में तीन कंपनियों की औसत बिक्री हम निकाल लेते हैं ना, पहले हम औसत बिक्री निकाल लेते हैं, फिर हम क्या करें 1998 में औसत बिक्री निकाल लेंगे, है ना, और अंतर कर लेंगे। तो पहले आप 1993 में देख लीजिए, ये देखिए आप, ये आपका कुछ इस तरीके से है, ठीक। अब देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें आपसे कुछ नहीं कहा गया, कहा, कह रहे हैं 1993 में, तो ये 1993 है, इसमें तीनों कंपनियों की औसत बिक्री। तो आप पहली कंपनी की देखेंगे, कंपनी ये है आपकी पहली, ये दूसरी थी, ये ए थी, ये बी थी और ये सी थी, है ना। तो ए द्वारा कितनी बिक्री की गई, आप कहेंगे मैम 30 की गई। बी द्वारा देखिए, बी द्वारा 60 की गई। खाली वैल्यू रीड करना आना चाहिए आपको। सी द्वारा कितनी की गई, 80 की गई, है ना, 80। केयरफुली रीड करिए वैल्यूज़ को, आपको ज़्यादा हड़बड़ाना नहीं है। औसत के लिए हम क्या करेंगे, कितनी एंटिटी है आपकी, 1 2 3, तीन कंपनी है, 3 से आप डिवाइड करेंगे, है ना, कर दीजिए 170 अपॉन कितना होगा, 3 हो जाएगा, है ना। अगला आपसे कह रहे थे कि वर्ष 1998 में तीनों कंपनियों की औसत बिक्री, तो आप उन्नीस सौ अंठानवे को देख लीजिए, ये आपका उन्नीस सौ अंठानवे है, इसमें तीनों कंपनियों की औसत बिक्री ये, ये और ये, ये देखिए कितना रिप्रेजेंट कर रहा है, ये 50। इसीलिए मैं आपको बार बार कहती हूँ पेंसिल ले जाना कितना आवश्यक है, पेन से आप इतना नहीं कर पाएंगे। इसमें देखिए कितना है, 80 है, और आपका इसमें सी का कितना है, 100 है, है ना, 80 था ये, सॉरी, और डिवाइडेड बाई आप 3 कर देंगे, इनको जोड़ लीजिए 230 बटे तीन। अब आप थोड़ा सा अपने क्वेश्चन पर चलिए, ठीक, ये आपका क्वेश्चन था, आपने निकाल लिया 1993 में तीनों कंपनियों की औसत बिक्री कितनी है, तो आपने कहा 170 बटे तीन आई। और उन्नीस सौ अंठानवे में औसत बिक्री कितनी आई थी, तो आपकी औसत जो बिक्री आई थी वो 230 बटे तीन आई थी। आप अंतर कर लीजिए, आप जो, जो है पहले इनको डिवाइड करते फिर आप जो है अंतर करते तो आपके लिए टफ पड़ जाता है ना, पॉइंट में आता। तो आप इसीलिए बेहतर होगा आपके लिए कि आप जो है यहीं पर सॉल्व कर लें। आप इनमें से घटा लें दो सौ तीस बटे तीन माइनस वन सेवेंटी बटे थ्री, तो कितना होगा आपका यहाँ पर साठ बटे तीन आ जाएगा, यानी कि आपका बीस अंतर आ गया है ना। सी आंसर आपका करेक्ट है। अगला देखिए, किस वर्ष में कंपनी ए और बी की बिक्री के बीच अंतर न्यूनतम है? तो ए और बी को देखना है आपको, ठीक है। आप चलिए अपने इस पर कंपनी ए और बी, पहले देखिए ए आपका ये वाला है, ठीक है, और बी आपका ये वाला है। तो आप क्या करें, ए को पहले हाईलाइट कर लें। ये आपका ए वाला है, ये वाला आपका ए वाला रिप्रेजेंट कर रहा है, सही जा रही हूँ ना मैं, इस तरीके से आपका ये ए वाला है। और कौन से का कह रहे थे, बी का कह रहे थे, तो बी वाला जो आपका ये थोड़ा सा ये वाला बी वाला है, इस तरीके से आपका बी वाला है, ठीक। कह रहे हैं आपसे किस वर्ष में कंपनी ए और बी की बिक्री के बीच न्यूनतम अंतर है, तो आप क्या करेंगे, उन्नीस सौ तिरानवे में देखेंगे, फिर उन्नीस सौ चौरानवे में देखेंगे, फिर उन्नीस सौ पंचानवे में। तो ये तो बेवकूफ़ी हुई, क्योंकि ऑप्शन में जो रहेगा हमें उसको चेक करना है। जैसे ऑप्शन में आपका नाइनटीन नाइन्टी फोर दिया है तो हम इसको चेक करेंगे, नाइनटीन नाइन्टी फाइव दिया है हम इसको चेक करेंगे, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स दिया है हम इसको चेक करेंगे, नाइनटीन नाइन्टी सेवन दिया है तो हम इसको चेक करेंगे। इनमें देख लेंगे कि भाई इनमें से किस में न्यूनतम है, वही हम अपना आंसर टिक कर लेंगे। ये होता है आपका तरीका कि जो आप पूछते हैं कि मैम जल्दी से जल्दी कैसे सॉल्व करें, तो वो यही है कि ऑप्शन में देखें, जो ऑप्शन में दिया गया उसी को सॉल्व करें, फालतू का क्यों करना है हमें भाई। तो आप नाइनटीन नाइन्टी फोर में देख लीजिए, ये आपके नाइनटीन नाइन्टी फोर थे, नाइनटीन नाइन्टी फोर में देखिए इसमें वैल्यू कितनी है, सिक्सटी है, इसमें वैल्यू कितनी है, नाइन्टी है, अंतर कितना आया, तीस का अंतर आया। यहीं पर करते जाइए आप, ठीक है। अगला वर्ष देखिए आप, मैं पेन का कलर चेंज कर रही, अगला जो आपको वर्ष दिया है नाइनटीन नाइन्टी फाइव में चेक करना है, पंचानवे में देखिए इसकी वैल्यू कितनी है आपकी, फोर्टी है। आगे चलिए इसकी वैल्यू देखनी थी आपको तो वन ट्वेंटी है, चालीस और एक सौ बीस के बीच अंतर कितना है, तो आपका अस्सी का अंतर है। अगला आप देख लीजिए ज़रा कौन से वर्ष का कह रहे थे, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स का आप चेक करना है। नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में जाइए, आपकी वैल्यू क्या होंगी नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में, देखिए ये वाली वैल्यू आपकी ये देखिए सेवेंटी पर है, और ये वाली वैल्यू देखिए ये कितनी है, नाइन्टी, सेवेंटी और नाइन्टी के बीच में अंतर कितना है, बीस का अंतर है, है ना। लास्ट आप देखिए लास्ट में कौन सा कह रहे हैं आपसे, लास्ट में आपसे ऑप्शन है नाइनटीन नाइन्टी सेवन, नाइनटीन नाइन्टी सेवन को देखिए ये वाली वैल्यू कितनी है आपकी, सिक्सटी है, और ये वाली वैल्यू कितनी है आपकी, नाइन्टी है। जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा अंतर कितना आया आपका, बताइए आप लोग। देखिए यहाँ पर एक चीज़ गड़बड़ कर दी, ये देखिए हंड्रेड वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है, कितना हंड्रेड, तो ये हंड्रेड है भाई, हंड्रेड घटाइए इनको तो आपका चालीस का अंतर आएगा। आपसे पूछा गया था कि नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में कंपनी ए और बी कंपनी के बीच आपको न्यूनतम अंतर दिख रहा है। क्वेश्चन तो यही था ना कि ए और बी के बीच में बिक्री का न्यूनतम अंतर कहाँ पर है, है ना। तो आपको किस में दिख रहा है न्यूनतम? 1996 में दिख रहा है, यानी कि आपका 1996 वाला आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। आपको फालतू चेक करना ही नहीं है, बस सी ऑप्शन टिक कर दीजिए। अगला देखिए, कंपनी बी के लिए दी गई अवधि के दौरान औसत सालाना बिक्री का कंपनी सी का औसत सालाना बिक्री का लगभग कितने प्रतिशत है? तो भाई बी, कंपनी बी द्वारा दी गई अवधि के दौरान औसत निकाल लीजिए और सी का औसत निकाल लीजिए और परसेंटेज हम निकाल ही लेंगे फिर। ये आपका जो है ग्राफ, इसको ध्यान से देखिए। अब आप यहाँ पर ये देखिए, बी द्वारा कह रहे हैं और किसके द्वारा? सी के द्वारा। तो बी वाला आपका कौन सा है? ये वाला है। फिर से आप इसको इस तरीके से करिए ताकि आप वैल्यू सिर्फ इसी की रीड करें। कितना है? 60 है, फिर 90 है, फिर कितना है? 120 है। तो मैं एक बार लिख लेती हूँ, 60 प्लस 90 प्लस आपका 120 प्लस यहाँ पर देखिए अगेन आपका क्या है? 90 है। फिर यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू कितनी है? 60 है, प्लस 60 होगा, प्लस आपका ये वाली वैल्यू देखिए आपकी कितनी है? 80 है, प्लस आपका ये वाली वैल्यू देखिए आप 100 है, है ना। बस आपको वैल्यू रीड करनी थी। कितनी एंटिटी है आपकी? कितनी है? 1 2 3 4 5 6 7, 7 से आप डिवाइड कर देंगे, औसत आप निकाल लीजिएगा, 600/7 आएगा यहाँ पर। ठीक, कर लिया इतना आपने। अब आपसे आगे क्या कह रहा था, आगे देखिए आप, आगे कह रहा था सी द्वारा जो है आपका औसत, सालाना औसत। तो सी देखिए, पहले सी आपका कौन है? ट्रायंगुलर वाला है। ट्रायंगल वाला क्यों देखिए आप, इस तरीके से आपका ट्रायंगल वाला है। कहीं पर अगर थोड़ा सा मिस्टेक हो जाती है तो आप थोड़ा सा करेक्ट कर लिया करिए, ठीक है। जैसे यहाँ पहली वैल्यू 80 थी, है ना, दूसरी वैल्यू कितनी है आपकी? 40 रिप्रेजेंट कर रहा है, कितना है? 40 है, ठीक है। फिर उसके बाद की वैल्यू कितनी है आपकी? ये वाली वैल्यू होगी 60 होगी ना, 60 होगा। फिर उसके बाद की वैल्यू क्या है? 60 के बाद आपका, 60 के बाद अगेन 60 है आपका, अगेन 60 है आपका। फिर देखिए यहाँ पर आपकी वैल्यू कितनी है? 80 है। फिर यहाँ पर देखिए वैल्यू कितनी है आपकी? 100 है, है ना। फिर आपका लास्ट में जो वैल्यू है वो 140 है, है ना। डिवाइडेड बाई कितना होगा? अगेन 7 करेंगे आप, 560 डिवाइडेड बाई 7। अब ज़रा आप अपने क्वेश्चन पर चलिए, देखिए भाई क्या पूछ रहे थे आपसे। पूछ रहे थे आपसे बी द्वारा आपका जो है ली गई अवधि के लिए आपका औसत सालाना बिक्री, तो आपने निकाला बी द्वारा जो बिक्री आई है औसत वो 600/7 आई है। सी की आपने निकाली तो कितनी आई है? सी की आपकी 560/7 आई थी, है ना। अब आप देखिए ध्यान से, पूछ रहे हैं कि आपका जो है बी द्वारा दी गई अवधि के दौरान औसत सालाना बिक्री का कंपनी सी का औसत सालाना बिक्री का कितने प्रतिशत है। कम ज़्यादा आपसे पूछा नहीं गया तो आपको घटाने का यहाँ पर कुछ करना नहीं है ऐसा। जो आपको पूछा गया है बस आपको कर ऊपर कर दो 600/7, नीचे कर दीजिए आप 560/7। परसेंटेज में निकालना है आप 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ पर आंसर निकाल लीजिएगा, वही आपका सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक।
अब देखिए एक मिस्टेक जो हम सभी करते हैं, जो मैंने भी यहाँ पर की है, वो ये कि देखिए आपसे कह रहे हैं कि बी के लिए दी गई अवधि के दौरान औसत सालाना बिक्री का, मैंने आपको बताया था जिससे आपका पूछा जाए वो वैल्यू आपकी कहाँ आएगी, वो वाली वैल्यू हमारी नीचे आएगी, है ना। तो आपका नीचे क्या होगा, नीचे आपका छः सौ बटे सात होगा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ऊपर क्या होगा, पाँच सौ साठ बटे सात होगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड होगा। ये गलती कभी मत करना है। जो आपसे पूछा जाए कि भाई इसका, तो आपको उस वैल्यू को नीचे करना है, ठीक है, याद रखिएगा। अब यहाँ पर आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंपनी बी की बिक्री में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि किस वर्ष हुई? किसमें? कंपनी बी में पूछ रहे हैं। तो हम ऑप्शन को चेक करेंगे, हम इसको करेंगे, इसको करेंगे, इसको, इसको, हम बाकी के ऑप्शन को न, बाकी के जो ईयर है उनको चेक नहीं करेंगे और इन्हीं में देख लेंगे कि किस वर्ष जो है अधिकतम प्रतिशत वृद्धि हुई है। सो आइए मैं आपको समझाती हूँ, अभी आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। ये आप देख लीजिए, आप बी आपका कौन सा है, तो बी आपको पता है ये वाला हमारा बॉक्स वाला है, ये वाली बी की वैल्यू है हमसे, ये वाली हमसे दी गई है, ठीक। आपसे पूछा जो गया है ऑप्शन में वो आप नोट करिए। ऑप्शन में आपसे है 1994, फिर है आपका 1995, फिर है आपका 1998, फिर है आपका 1999। इन्हीं वर्षों में चेक करिए। 1994 में देख लेते हैं, ठीक। तो 1994 में हम देखेंगे जब, तो ध्यान से सुनिएगा पहले। बी में प्रतिशत वृद्धि, मैंने कहा था प्रतिशत वृद्धि कैसे निकलती है, पहले हमें पहले की वैल्यू चाहिए पड़ती है, बाद में कितनी हुई तब तो जाके हम प्रतिशत वृद्धि निकालेंगे कि हवा में निकाल लेंगे, पहले वाली चाहिए पड़ती है, है ना। जैसे कोई पेन दस रुपये का मैंने आज से दो साल पहले लिया, अब वही पेन मैं बीस रुपये का ले रही हूँ, तब जाके ना आप वृद्धि बताएंगे कि भैया कितने की वृद्धि हुई, तो आप कहेंगे कि दस की वृद्धि हुई है, तो दस ऊपर करेंगे, किस पर हुई है दस की वृद्धि, तो आप कहेंगे दस पर हुई है, तो बटे दस कर दिया, प्रतिशत में पूछा है तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देंगे, ऐसी करेंगे ना। तो यही आपको मैं समझा रही हूँ। अब जैसे उन्नीस सौ चौरानवे में आपने देखा कि वैल्यू कितनी है, नाइन्टी है। पिछले वर्ष का देखना पड़ेगा आपको, यहाँ पर पिछले वर्ष कितनी थी, साठ थी, पहले साठ थी, ध्यान से सुनिएगा, अब नाइन्टी हो गई, कितने की वृद्धि हुई, आप कहेंगे तीस की, किस पर वृद्धि हुई, साठ पर, सौ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, पचास प्रतिशत। बिल्कुल देखो आंखों देखी कैलकुलेशन है यहाँ पर। अगला देखिए उन्नीस सौ पंचानवे में देखिए, उन्नीस सौ पंचानवे में ये आपकी वैल्यू है, कितनी है, एक सौ बीस है, एक सौ बीस है। मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ, नहीं तो फिर भूल जाते हैं कौन से वर्ष का कौन सा था, नाइनटीन नाइन्टी फोर, और ये कितन किसका था, नाइनटीन नाइन्टी फाइव का था। तो इसके पिछले वर्ष में कितनी थी, नब्बे थी। कितना आपका जो है यहाँ पर हुआ देख लीजिए आप, पहले आपकी नाइन्टी थी, फिर आपकी कितनी हो गई, एक सौ बीस हो गई, तो कितने की वृद्धि हुई है यहाँ पर, तीस की वृद्धि हुई है, किस पर, नब्बे पर वृद्धि हुई है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर लीजिए, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत आ गया। अगला ऑप्शन आप चेक कर लीजिए नाइनटीन नाइन्टी एट वाला, ये आपका नाइनटीन नाइन्टी एट वाला है, वैल्यू कितनी है ध्यान से पढ़िए, अस्सी है आपकी, कितनी है आपकी, अस्सी वैल्यू है, नाइनटीन नाइन्टी एट में चेक कर रहे हैं, अस्सी है।
मैंने कहा है वृद्धि के लिए हम क्या करते हैं, पहले वाला निकालते हैं, वृद्धि या कमी के लिए पहले वाला देखते हैं। पहले कितना था, साठ था, फिर अस्सी हो गया, कितने की वृद्धि हुई, बीस की हुई, किस पर, साठ पर हुई है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर लीजिए आप, यहाँ से कितना आ जाएगा आपका, बीस या साठ यानी कि तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत आ जाएगा। आखिरी ऑप्शन चेक कर लीजिए, बस आपका काम बन जाएगा। उन्नीस सौ निन्यानवे को चेक करिए, उन्नीस सौ निन्यानवे में जो वैल्यू है आपकी वो कितनी है, हंड्रेड है। कब, उन्नीस सौ निन्यानवे में हंड्रेड वैल्यू है। इसकी पहले कितनी थी, रीड करिए ध्यान से, तो ये आपकी एटी थी, सही है ना, पहले एटी थी, अब हंड्रेड हो गई। कितने की वृद्धि, बीस की, किस पर, अस्सी पर, प्रतिशत के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई पच्चीस प्रतिशत। अब भाई अपनी ये जो सारी वैल्यूज़ हैं वो एक बार मैं बता देती हूँ। पचास प्रतिशत, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत। क्वेश्चन क्या था आपसे, क्वेश्चन था कंपनी बी की बिक्री में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि किस वर्ष हुई है, बताइए किस किस वर्ष हुई है। खुली आंखों से देखिए पचास प्रतिशत सबसे ज़्यादा है, वो वो भी नाइनटीन नाइन्टी फोर में। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, आप बिल्कुल कर सकते हैं नाइनटीन नाइन्टी फोर हमारा बिल्कुल सही यहाँ पर ऑप्शन होगा। ठीक है, थोड़ा सा आप कैलकुलेशन को देख लिया करिए, और बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, ऐसा कुछ होता नहीं कि जो आप ना कर पाएँ। अब आपके ही बस में सब कुछ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन आपसे क्या है, क्वेश्चन है आपसे कि नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में कंपनी सी की बिक्री और वर्ष नाइनटीन नाइन्टी एट में कंपनी बी की बिक्री का अंतर है। मैं आपको वैल्यू रीड करा देती हूँ, अंतर आप निकाल लीजिएगा। देखिए आइए, ये आपका डायग्राम था। डायग्राम क्या रहा है, क्वेश्चन क्या रहा है कि नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में कंपनी सी की बिक्री, किसकी, कंपनी सी की बिक्री। उन्नीस सौ छियानवे को देखिए, ये रहा उन्नीस सौ छियानवे, सी की बिक्री आपका त्रिभुज वाला है, त्रिभुज में कितनी है, साठ है, है ना। और नाइनटीन नाइन्टी एट में किसकी बिक्री, बी की बिक्री, बी कौन सा है, ये बॉक्स वाला है, बी की बिक्री कितनी है, अस्सी है। अंतर आप निकाल लीजिए, बहुत टफ क्वेश्चन हो गया ये तो। चलिए कर लिया आपने अब, हाँ अब मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर, समझ गए आप लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर। अब हमें फिर से यहाँ पर तालिका दी गई है, आइए देखते हैं। दी गई तालिका का अध्ययन करें और दिए गए प्रश्नों का उत्तर दें। हम तो दे के ही रहेंगे उत्तर। दो हज़ार अठारह के पहले छः महीनों के दौरान A B C D E डीलरों द्वारा बेची गई कारों की संख्या प्रदर्शित की गई है। देख लीजिए भाई, ये कारों की संख्या है। ऐसा क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, है ना, मुझे अच्छे से याद है कि कर चुके हैं। अब आप क्वेश्चन को देख लीजिए ज़रा अपना। क्वेश्चन आपसे ये है, फरवरी, अप्रैल और मई में डीलर सी द्वारा बेची गई कारों की औसत संख्या जनवरी में डीलर ई द्वारा बेची गई कारों की संख्या से एक्स अधिक है, तो एक्स का मान बताइए। कितना टफ क्वेश्चन है ये, आप कर नहीं पाएंगे ये क्वेश्चन, आराम से कर लेंगे। देखिए देखिए खाली क्वेश्चन को जो है किस तरीके से इन्होंने पूछा है वो देखिए। फरवरी, अप्रैल और मई में डीलर सी, भाई डीलर सी को आप टारगेट कर लीजिए इस तरीके से। फरवरी, अप्रैल और मई, तो फरवरी को आप घेरा करिए, अप्रैल को आप घेरा करिए और मई को करिए। मैं क्यों कर रही हूँ ऐसा, यही आपको परीक्षा में परफॉर्म करना है एक्शन। आप सभी से मेरे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि यही एक्शन परफॉर्म करिएगा, अदरवाइज़ हम क्या करते हैं कि वैल्यू गलत रख लेते हैं और हम आंसर निकालते ही रह जाते हैं। ये गलती आपको नहीं करना है। सिंपल क्वेश्चन है तो सिंपल ही करिए। इस दौरान बेची गई कारों की औसत संख्या आप नहीं निकाल पाएंगे, इन तीनों को जोड़ लीजिए। किसको? 635, 540, 625 को जोड़िए, आपका 1800 आएगा। भैया हमें यहाँ पर कितनी एंटिटी हैं? तीन एंटिटी हैं, है ना, तीन एंटिटी हैं, तो तीन से हम डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा? 600 हमारा औसत आ गया। ठीक, जनवरी में डीलर ई द्वारा, अब डीलर ई को टारगेट करिए ज़रा, डीलर ई ये हैं भाई। जनवरी में इन्होंने कितनी कारें बेची? 548। कितनी बेची हैं? 548 बेची हैं। इनके द्वारा कारों की बेची गई संख्या जो है एक्स अधिक है, तो एक्स की वैल्यू निकालिए। बताइए भैया एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? 548 plus x equals to 600। X की वैल्यू क्या होगी आपकी? 52 आ जाएगी। ओरल कैलकुलेशन थी बिल्कुल इस क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए यहाँ से। क्वेश्चन आपसे यह है कि अप्रैल में डीलर बी और ई द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या का 80 प्रतिशत फरवरी में डीलर सी और डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या से कितने प्रतिशत कम है? ये भी कर लेंगे, कौन सी बड़ी बात है हमारे लिए। अब सब कुछ आसान हो चुका है, हम इतना जो है क्वेश्चंस कर चुके हैं, सब कुछ आसान हो चुका है अब, है ना। आप देखिए अप्रैल में डीलर बी और ई द्वारा बेची गई कुल कारें कितनी हैं। अप्रैल को टारगेट करिए पहले और डीलर बी और ई को देखिए, dealer B and dealer E, है ना। तो 580 प्लस कितना हो जाएगा? 740, है ना, इतना ही होगा ना, कितना हो जाएगा? 1320 होगा। ठीक, आपने देखा 1320 है। अभी आप यहाँ पर देख लीजिए क्या कर रहे थे कि आपका डीलर बी और ई द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या का 80 प्रतिशत, तो कुल संख्या आपने निकाल ली है, कितनी आई? 1320 आई। इसका 80 परसेंट निकाल लीजिए। अब कह रहे हैं इसका 80 परसेंट, तो हम यही निकाल लेते हैं ना, बीस चौको अस्सी, बीस पंचे सौ। सॉल्व करिए इसको तो कितना आएगा? 1056 आ जाएगा। ठीक, अब आगे देखिए, इतना हमने परफॉर्म कर लिया। आगे देखते हैं फरवरी में डीलर बी और डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या, तो फरवरी देखिए आप, फरवरी टारगेट करिए फरवरी को, और किसको देखना है? डीलर बी और डीलर सी और डी को देखना है। किसको? डीलर सी और डी को देखना है, है ना। तो 635 और 648 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 1280 आएगा, है ना। तो आप देख लीजिए भैया, यहाँ पर आप वैल्यू रख लीजिए अपनी। अब कितना आया, यहाँ से यहाँ तक आया आपका 1280, यहाँ से यहाँ तक जो वैल्यू आपने निकाली थी कितनी थी आपकी? 1056। कह रहे हैं आपसे अप्रैल में डीलर बी और ई द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या का 80 प्रतिशत फरवरी में सी और डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या से कितने प्रतिशत कम है। अब यहाँ देखिए कम और ज़्यादा वाली बात आ गई, तो मैंने कहा था अब घटाना है आपको, जब तक कम और ज़्यादा ना पूछा जाए तो घटाना नहीं पड़ता। बार बार मैं रिपीट कर रही हूँ कि परीक्षा में बहुत ज़्यादा जो है कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाता है। देख लीजिए भैया कितना कम है, तो कितना कम है, बारह सौ अस्सी माइनस एक हज़ार छप्पन करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पर आप घटा लीजिए इनको तो दो सौ चौबीस होगा। तो दो सौ चौबीस आपका कम है। किस पर कम है भाई, दो सौ चौबीस किस पर कम है, बारह सौ अस्सी पर है। परसेंटेज के लिए हम सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पर आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, बिल्कुल सिंपल सी कैलकुलेशन है अब आपके लिए। मैं कैलकुलेशन पूरी क्यों नहीं करवा रही, ताकि आप करें, कॉन्सेप्ट महत्वपूर्ण है आपका यहाँ पर, ठीक। यदि जुलाई दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा कारों की बिक्री उतने प्रतिशत ही बढ़ी है जितनी जून दो हज़ार अठारह में पिछले महीने में पिछले महीने की तुलना में बढ़ी थी, तो जुलाई दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या कितनी थी। हम ये भी कर लेते हैं, देख लेते हैं। पहले हम ये देखेंगे जून दो हज़ार अठारह में जो है आपकी डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या कितनी है, आइए देखते हैं। ठीक, कब, जून दो हज़ार अठारह में कितनी संख्या है देख लीजिए। जून में, जून में डी द्वारा, जून में डी द्वारा सेवन एट्टी है ना, ठीक, सेवन एट्टी। पिछले महीने में कितनी है, तो पिछले महीने में तो आपकी छः सौ है। अब आप यहाँ पर चलिए थोड़ा सा क्वेश्चन को देखिए, आराम आराम से करना है आपको बिल्कुल, ठीक है, जल्दबाजी मत करिएगा नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी सब। आपने देखा कि दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा कारों में बिक्री उतने प्रतिशत बढ़ी, आपने ये सॉल्व नहीं किया। आपने देखा जून दो हज़ार अठारह में जो है महीने में महीने में पिछले की तुलना में कितनी बढ़ी, तो आप कहेंगे पिछले में तो सात सौ आपकी जो है अस्सी थी और उसके पिछले में छः सौ थी, तो आपका कितना बढ़ा बताइए। यहाँ से आप यहाँ पर अंतर कर लीजिए तो एक सौ अस्सी बढ़ा। तो यहाँ देखिए इतना भी आपने सॉल्व किया है कि भाई एक सौ अस्सी हमारा बढ़ा है। अब कह रहे हैं जुलाई दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा कारों की बिक्री उतने ही प्रतिशत बढ़ी जितनी जून दो हज़ार अठारह में पिछले महीने की तुलना में बढ़ी, यानी कि प्रतिशत में कितनी बढ़ी, तो प्रतिशत में एक सौ अस्सी किस पर बढ़ी है, छः सौ पर बढ़ी है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देंगे आप तो तीस प्रतिशत बढ़ी, ठीक। तो जुलाई दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या आपसे पूछी गई थी, ठीक। तो पहले ये देख लीजिए जुलाई दो हज़ार अठारह में डी द्वारा कितनी कारें बेची गई हैं, तो ये देखिए आप जुलाई दो हज़ार अठारह में, तो आप देखेंगे कि भाई जुलाई का तो कहीं डेटा ही नहीं है, है ना, जुलाई का इसमें कहीं डेटा नहीं है। अब आप क्वेश्चन को देख लीजिए ज़रा, फिर से पढ़िए क्वेश्चन को। कह रहे हैं जुलाई दो हज़ार अठारह में डी द्वारा कारों की बिक्री उतने ही प्रतिशत बढ़ी जितनी जून दो हज़ार अठारह में पिछले महीने की तुलना में बढ़ी। कितनी बढ़ी आपने निकाला, तीस प्रतिशत बढ़ी। तो जुलाई दो हज़ार अठारह में डीलर डी द्वारा बेची गई कारों की संख्या कितनी है, तो आपने कहा था भाई तीस प्रतिशत हमने निकाला था, तीस प्रतिशत बढ़ी। किस पर तीस प्रतिशत बढ़ी है ये आपको पता है, जून पर बढ़ी है। तो जून में कितनी थी, सात सौ अस्सी थी, है ना, सात सौ अस्सी थी, और तीस प्रतिशत और बढ़ी तो सात सौ अस्सी तो थी ही, तीस प्रतिशत आपने निकाला था तो 780 का 30% कर दीजिए भैया, 780 का 30% कितना होगा, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ज़ीरो से यहाँ zero cancel, seven eighty plus ती आठे चौबीस का चार हासिल की दो, तीस सात इक्कीस और दो कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। जोड़ लीजिए इनको, चार हो जाएगा, आठ से नौ दस ग्यारह, यहाँ पर क्या होगा सात से आठ नौ और यहाँ पर क्या होगा दस हो जाएगा। तो आपका ये आ, आ गया, ठीक है, एक हज़ार चौदह। अब आंसर देखते हैं भैया, कोई सा मैच भी हो रहा है कि नहीं। ये देखिए आपका ये ऑप्शन यहाँ पर मैच हो रहा है, ठीक। क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है और जब भी समझ में ना आए तो फिर से क्वेश्चन पर जाइए, क्वेश्चन की भाषा को रीड करिए। अगला क्वेश्चन देखिए, जनवरी, अप्रैल और जून में डीलर बी द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या और मार्च में डीलर ए और डी द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखते हैं हम यहाँ पर, चलिए आप, मैं हर तरीके का वो मतलब बता देती हूँ कि आप कैसा सोच सकते हैं। जैसे मुझे पता था कि यहाँ पर जुलाई का तो डेटा ही नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको ले गई ताकि आप देखें कि भाई जुलाई का नहीं है तो अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन की भाषा पर जाना है, हड़बड़ाना नहीं है। तो मैं हर वो चीज़ सोच रही हूँ जो आप सोच सकते हैं, जितना आप एक्सटेंड लेवल का सोच सकते हैं कि ये भी हो सकता है ये भी, तो मैं पहले ही आपको बता देती हूँ। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा वहाँ पर। अब देखिए जनवरी, अप्रैल और जून में बी द्वारा आपकी बेची गई कारें, किसके द्वारा, बी द्वारा। पहले आप बी को हाईलाइट कर लीजिए, फिर कह रहे हैं जनवरी में और अप्रैल में और किस मंथ में, जून के महीने में, सबको जोड़ लीजिए। 600 प्लस 580 प्लस 620, 1800 आ गया आपका, ठीक है। अब कह रहे हैं मार्च में डीलर ए और डी द्वारा बेची गई कारें, तो भैया आप पहले मार्च को टारगेट करिए अपना, मार्च ये आपका ये है, और कह रहे हैं ए और डी द्वारा, ए द्वारा ये है और डी द्वारा ये है, तो आपके कितने हैं six twenty eight plus seven twenty two, जोड़िए 1350 आएगा। अब आप यहाँ पर अपने क्वेश्चन पर चलिए ज़रा सा, क्वेश्चन क्या कह रहे थे, क्वेश्चन आपसे कह रहे थे कि जनवरी, अप्रैल और जून में डीलर बी द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या आपने निकाल ली, 1800 आई थी आपकी। ए और डी द्वारा जो है बेची गई संख्या मार्च में कितनी निकाली आपने, आपने निकाली 1350। आप अनुपात नहीं निकाल पाएंगे, जो आपसे पूछा गया बस खाली वही कर दीजिए। पहले जो लिखा है मैंने आपको समझाया, पहले वही लिखिए आप लोग, फिर आप यहाँ पर बाद में आप इसको लिखिएगा, अनुपात निकाल लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मार्च माह में सभी डीलरों द्वारा बेची गई कारों की औसत संख्या, तो मैं बस आपको इसकी वैल्यू रीड करा देती हूँ, आप कर सकते हैं, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मार्च महीने में देखिए, ये मार्च का महीना है, इसमें आपका जो है सभी डीलरों द्वारा बेची गई औसत संख्या आपकी जो है कारों की कितनी होगी, इन सबको जोड़ लीजिए, डिवाइडेड बाई कितने करेंगे, जितने डीलर हैं, 1 2 3 4 5, 5 से डिवाइड कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा आपका, ठीक। यहाँ पर आप अपना आंसर मैच कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आप, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित 96 टू 100 आपकी तालिका में पांच अलग अलग कॉलेजों के विभिन्न विषयों में विद्यार्थियों के प्रतिशत विभाजन को दर्शाया गया है। तालिका का अध्ययन करें और निम्न प्रश्नों के उत्तर दें। ये आपकी कुछ इस तरीके से आपको तालिका दी गई है। ठीक, आप क्वेश्चन को देख लीजिए। कॉलेज बी अर्थशास्त्र विषय के विद्यार्थियों की संख्या कॉलेज सी के विज्ञान विषय के विद्यार्थियों की संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो पहले आप क्या करें, पहले आप कॉलेज बी में अर्थशास्त्र विषय में छात्रों की संख्या देख लें। कॉलेज बी हमारा ये वाला है, इसमें अर्थशास्त्र में फोर्टी हैं, कितने हैं? फोर्टी। सी जो है आपका कॉलेज में इसमें विज्ञान के विषय के लिए, तो सी कॉलेज आपका ये वाला है, इसमें विज्ञान विषय के लिए फोर्टी फाइव है, कितने हैं? फोर्टी फाइव हैं। का लगभग कितना प्रतिशत है? अब आपको इन सब चीज़ों पर इस ध्यान देना है यहाँ पर कि ये प्रतिशत विभाजन दिया गया है, मतलब ये टोटल का, देखिए क्वेश्चन को मैं फिर से पढ़ा देती हूँ आपको, अगर आपको कन्फ्यूज़न है तो क्वेश्चन देख लीजिए। विभिन्न विषयों में विद्यार्थियों के प्रतिशत विभाजन को, यानी कि पैंतीस प्रतिशत विज्ञान में है, अर्थशास्त्र में चालीस प्रतिशत है, गणित में पच्चीस प्रतिशत है, इसके कुल का कुल का आपका पच्चीस प्रतिशत गणित, चालीस प्रतिशत अर्थशास्त्र, पैंतीस प्रतिशत विज्ञान। आपको इन सब चीज़ों का ध्यान देना है, ठीक है। अब आप देख लीजिए ज़रा, यहाँ पर मैंने कहा आपसे कि बी में अर्थशास्त्र में कितने हैं, तो आपने कहा चालीस प्रतिशत। कितने का चालीस प्रतिशत? देखिए इसका चालीस प्रतिशत, तो पहले इसका चालीस प्रतिशत निकालिए, निकाल लीजिए चालीस प्रतिशत कितना होगा, चालीस प्रतिशत कितना होगा यहाँ पर आपका चार हज़ार आ जाएगा, ठीक है। फिर कह रहे हैं कॉलेज सी के विज्ञान के विद्यार्थी, तो कॉलेज सी विज्ञान को देखिए फोर्टी फाइव, किसका? पंद्रह हज़ार का, तो पंद्रह हज़ार लिखिए भैया, पंद्रह हज़ार का कितना? पैंतालीस प्रतिशत, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, सॉल्व करिए इसको कितना आएगा? छः हज़ार सात सौ पचास, ठीक। तो आपने देखा कि आपका सी में विज्ञान के विद्यार्थियों की संख्या कितनी आई, आपकी छः हज़ार सात सौ पचास आई। की संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है, आपसे ये पूछा गया है कितना प्रतिशत है, तो किसकी संख्या का? सी के विज्ञान के कॉलेज की संख्या का, यानी कि आपका सी नीचे आएगा और बी कहाँ आएगा आपका, बी आपका ऊपर आएगा। तो आप क्या करेंगे, बी के छात्र जो है आपने निकाले हैं वो लिख दीजिए, नीचे आप ये वाली वैल्यू लिख दीजिए और आपको प्रतिशत निकालना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए और सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आप, अगला क्वेश्चन आपसे क्या है, अगला क्वेश्चन है यदि सभी कॉलेजों में कुल विद्यार्थियों के आंकड़ों को वृत्त आरेख पाई चार्ट के रूप में दर्शाया जाता है तो कॉलेज ई को दर्शाने वाले त्रिज्यखंड का सेक्टर आपका क्या है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। सभी कॉलेज में कुल विद्यार्थियों के आंकड़े, सभी कॉलेज में कुल विद्यार्थी देख लीजिए भाई, सभी कॉलेज में कुल विद्यार्थी आपके ये हैं इतने सारे, इनको जोड़िए यहीं पर, ठीक है। आठ हज़ार प्लस दस हज़ार प्लस पंद्रह पंद्रह हज़ार प्लस नौ हज़ार प्लस ग्यारह हज़ार कितना होगा, फिफ्टी थ्री थाउजेंड होगा, ठीक है। तो कह रहे हैं सभी कॉलेज में आपके जो है कुल विद्यार्थियों की संख्या, तो यहाँ देख लीजिए भाई, ये आपकी कुल विद्यार्थियों की संख्या आई थी फिफ्टी थ्री थाउजेंड आई थी। इनको वृत्त आरेख पर दर्शाया जाता है, तो ई को आपका जो है कितना कोण दर्शाएगा ये बताना था, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, थ्री सिक्सटी डिग्री के बराबर पूरा वृत्त होता है, उसको हम कुल के बराबर कर देंगे, ठीक, कुल के बराबर आपने कर दिया। आपको ई में जो है दर्शाने वाले आपके जो छात्र हैं उनकी संख्या जो है उसको कोण के रूप में बताना है। तो ई में जो आपके कुल छात्र हैं वो कितने हैं आपके, ग्यारह हज़ार हैं। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, ग्यारह हज़ार हैं। तो यहाँ से आप निकाल नहीं पाएंगे कि आपका जो है एक कितने को रिप्रेजेंट करेगा। एक जो है आपका three sixty upon five three zero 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 को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आप ग्यारह हज़ार की वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे। Three sixty upon fifty three thousand multiply by ग्यारह हज़ार, इनको आप सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा, लगभग आपका सेवेंटी फोर के पॉइंट के लगभग आता है, तो सेवेंटी फाइव आपका डिग्री आ जाएगा। सी ऑप्शन करेक्ट है। देख लीजिए अब भाई ई में हम, मैंने आपको कहा था मैं ई में दिखा दूंगी। ई में देखिए कुल आपका ग्यारह हज़ार थे, ठीक। इस तरीके से ये किया जाता है, कुल के बराबर किया जाता है, जो आपसे कहा गया उसी के बराबर। सभी कॉलेजों में विज्ञान के विषय में कुल विद्यार्थियों की औसत संख्या कितनी है, सभी कॉलेजों में पूछा गया है, ठीक। तो आइए सभी कॉलेजों में हम विज्ञान में देखते हैं। पहले विज्ञान में देखिए, ये वाला आपका विज्ञान है, ठीक है। तो आठ हज़ार का पच्चीस प्रतिशत, दस हज़ार का पैंतीस प्रतिशत, पंद्रह हज़ार का पैंतालीस प्रतिशत, नौ हज़ार का अट्ठाईस प्रतिशत, ग्यारह हज़ार का पैंतीस प्रतिशत निकालिए, इन सबको जोड़ लीजिए, वही आपका क्या होगा, कुल आएगा, ठीक। तो पहले हम क्या करेंगे, आठ हज़ार का पच्चीस प्रतिशत, वैसे करने की ज़रूरत नहीं, आठ हज़ार का पच्चीस प्रतिशत ओरल है भाई, दो हज़ार ही आता है, है ना। पचास प्रतिशत क्या होगा, चार हज़ार, फिर उसका आधा क्या होगा, ओबियस सी बात है दो हज़ार होगा। इसको देख लीजिए आप यहाँ पर, यहाँ पर पैंतीस प्रतिशत आपको निकालना है, तो ये भी ओरल है कि ये पैंतीस सौ आ जाएगा। इसका देख लीजिए कितना आ जाएगा यहाँ पर, पंद्रह हज़ार का, पंद्रह हज़ार का पैंतालीस प्रतिशत, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो, अभी किया था आपने ये सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो। इसको देख लीजिए अट्ठाईस प्रतिशत, नौ हज़ार का आपको अट्ठाईस परसेंट निकालना है, अट्ठाईस परसेंट निकालना है तो कितना आएगा यहाँ पर, दो हज़ार पाँच सौ बीस, ठीक, दो हज़ार पाँच सौ बीस। अगला देख लीजिए यहाँ पर ग्यारह हज़ार का कितना, थर्टी फाइव परसेंट निकालना है आपको, किसका, ग्यारह हज़ार का, ग्यारह हज़ार का थर्टी फाइव परसेंट निकाल लीजिए यहाँ पर कितना होगा आपका, तीन हज़ार आठ सौ पचास, कितना होगा, तीन हज़ार आठ सौ पचास। ये जितनी वैल्यू आई हैं आपकी, कितनी, दो हज़ार प्लस पैंतीस सौ plus six seven five zero plus two five two zero plus आपका कितना है थ्री एट फाइव ज़ीरो, इन सभी को जोड़ लीजिए, क्योंकि आपसे पूछा क्या गया है, ध्यान से देखिए, सभी कॉलेजों में विज्ञान विषय में कुल छात्रों की औसत संख्या कितनी है, जोड़ लीजिए, और सभी आपके विद्यालय कितने हैं, तो विद्यालय गिन लीजिए आपने कितने हैं, एक हैं, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, पाँच हैं, पाँच से डिवाइड कर लीजिएगा, आंसर आ जाएगा आपका। ये भी सिंपल क्वेश्चन था।
अगला देखिए, कॉलेजों ए और सी के लिए गणित विषय के विद्यार्थियों का प्रतिशत कितना है। कॉलेजों ए और सी के लिए गणित विषय, तो ए और सी को देखेंगे पहले तो हम, कॉलेज ए और सी, ये देखिए आपका कॉलेज ए और सी को देखिए आप, ए आपका ये है, इसमें गणित में कितने हैं, गणित में आपके फोर्टी परसेंट हैं, और सी में कितने हैं आपके, सी में थर्टी फाइव परसेंट है। निकाल लीजिए आप फोर्टी परसेंट इसका कितना होगा, तो बत्तीस सौ होगा, ठीक है। इसका कितना हो जाएगा, इसका आपका पाँच हज़ार दो सौ पचास होगा, ठीक। और ए और सी में आपके जो है कुल विद्यार्थी कितने हो गए, इन दोनों को जोड़ लेंगे हम, सिंपल सी बात है, तो आठ हज़ार चार सौ पचास आ गया। अब आप थोड़ा सा यहाँ चलिए, यहाँ, ठीक, क्वेश्चन कह रहा था कॉलेज ए और सी में गणित विषय के विद्यार्थियों का प्रतिशत कितना है। तो पहले तो आपने गणित और गणित में ए और सी के लिए निकाल लिया विद्यार्थी कितने हैं, तो टोटल विद्यार्थी आपके आठ हज़ार चार सौ पचास आए थे, ठीक। आप कह रहे हैं कितना प्रतिशत है, तो आठ हज़ार चार सौ पचास तो आपने देख लिया कितना है, नीचे कुल आएगा, कुल किसका, कुल किसका आएगा, कुल ए और सी में कुल विद्यार्थियों का आएगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करेंगे। अब हम ए में देखते हैं कुल कितने विद्यार्थी हैं और सी में कितने हैं। ए में आठ हज़ार हैं, सी में हमारे पंद्रह हज़ार हैं, तो आठ और पंद्रह कितना होता है, आठ और पंद्रह आपका तेईस होता है, चूँकि हज़ार है तो तेईस हज़ार हो जाएगा, है ना। तो आपका प्रतिशत निकालने के लिए मैंने कहा है कि नीचे कुल लिखते हैं, कुल किसका, ए और सी का लिखेंगे भाई, जो बोला गया है उसी का लिखना है, अननेसेसरीली आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दीजिए, जो आपका आंसर आएगा वही यहाँ पर टिक कर लीजिएगा, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए आज की प्रैक्टिस का। लास्ट क्वेश्चन है कॉलेज बी और सी में अर्थशास्त्र विषय के कुल विद्यार्थियों की संख्या, डी और ई में गणित के विषय के कुल विद्यार्थियों की संख्या का अंतर है। तो ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, अब देख लीजिए ज़रा इसको। कह रहे हैं कि बी और सी में अर्थशास्त्र, तो बी में अर्थशास्त्र कितने हैं चालीस, सी में कितने हैं बीस, प्रतिशत में है ये, ठीक है। तो आपका यहाँ पर दस हज़ार का चालीस प्रतिशत क्या होगा, चार हज़ार हो जाएगा। और यहाँ पर ये पंद्रह हज़ार का बीस प्रतिशत कितना होगा, पंद्रह दूनी तीस यानी कि तीन हज़ार हो जाएगा। जोड़ लीजिए भाई, तो सात हज़ार आपका आ गया यहाँ पर, ठीक। कह रहे हैं डी और ई में गणित विषय में, तो डी में देखिए, मैं पहले पेन का कलर चेंज कर ले रही, डी में और ई में गणित में देखना है, गणित में कितने हैं तीस हैं, यहाँ पर चालीस हैं, लेकिन प्रतिशत में, ठीक। नौ हज़ार का तीस प्रतिशत कितना होगा, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस सौ हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ग्यारह चौक चवालीस, यानी कि चवालीस सौ आपका हो जाएगा यहाँ पर, ठीक। दोनों को जोड़ लीजिए, इकहत्तर सौ यहाँ पर आ गया, ठीक। अब यहाँ पर आप चलिए ज़रा, आपसे क्वेश्चन क्या कह रहा था, क्वेश्चन कह रहा था कि बी और सी में अर्थशास्त्र विषय के कुल छात्रों की संख्या आपने निकाली सेवन थाउजेंड, डी और ई में गणित में तो आपने निकाली सात हज़ार, इकहत्तर सौ ही आई थी ना, हाँ। कितना अधिक है, आप अंतर नहीं निकाल पाएंगे, सौ का अंतर है आपका, ठीक। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। अब यहाँ पर आज का आपका प्रैक्टिस सेट ख़त्म होता है। मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा और आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज अगर आपको अगर आपका वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much.